Good evening all of you. तो एनटीपीसी जो है इसका सेट नंबर टू का आर्ट्स वाला सेक्शन जो है इसके डिस्कशन को लेकर मैं आपके सामने क्वेश्चन नंबर एक से इसकी शुरुआत करता हूं। ठीक है, एक एक करके आप लोग फटाफट जुड़े इसमें से। हाँ, जो आ गए आ गए। Anish Kumar, good evening sir, good evening, good evening दोस्त। निरंजन कुमार कह रहे हैं कि सर सर सेट वन का डिस्कशन कब मिलेगा? ये भैया मैनेजमेंट वालों से बात कर ली जाएगी, ठीक है, देख लिया जाएगा। कल तो मैं अवेलेबल नहीं था, कल हुआ होगा टेस्ट उसमें, तो फिर मैं देख लूँगा। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से इसकी शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कह रहा है, किस सिख गुरु के निमंत्रण पर सूफी संत हजरत मियां मीर ने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर श्री हरिमंदिर साहब की आधारशिला रखी थी? देखिए, ये एक्चुअली में ऑप्शन के आधार पे क्वेश्चन का आंसर निकलेगा। और करेक्ट रूप में देखें तो रामदास का नाम भी कहीं कहीं आता है। गुरु जो रामदास थे, गुरु रामदास, उन्होंने आमंत्रण दिया था हजरत मियां मीर को और उसके बाद अमृतसर में स्वर्ण मंदिर की आधारशिला रखी गई थी। लेकिन इसमें महत्वपूर्ण कंट्रीब्यूशन गुरु अर्जुन देव जी का भी था, इसमें कहीं कोई डाउट नहीं है। क्योंकि रामदास तो ऑप्शन में नहीं है तो हम यहाँ पे ए को लगाने का प्रयास करेंगे और करेक्ट आंसर होगा श्री गुरु अर्जुन देव जी। ठीक, तो करेक्ट आंसर तो ये हो गया। यहाँ पे एक बात समझिएगा कि जो सिख धर्म है, सिख धर्म इसकी स्थापना गुरु नानक के द्वारा की गई थी। गुरु नानक, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि गुरु नानक किसके समकालीन थे, तो बाबर के समकालीन थे, बाबर के ये समकालीन थे। ठीक है, इन्होंने इस धर्म की स्थापना की, सिख धर्म की स्थापना इनके द्वारा ही की गई स्थापना। अब इसमें कई गुरु हुए, गुरु परंपरा इसमें चलता है। ठीक है, गुरु परंपरा जो है इसमें चला करता है। और इसमें एक जो गुरु हुए गुरु अंगद, अंगद, इनके द्वारा गुरुमुखी लिपि का आविष्कार किया गया, लिपि का आविष्कार किया गया था, गुरुमुखी लिपि, ठीक है, आविष्कार किया गया था। एक तो पॉइंट ये हो गया। फिर इसमें जो गुरु अर्जुन देव हैं काफी फेमस थे, अर्जुन देव, अर्जुन देव, इन्होंने क्या किया, गुरु ग्रंथ साहिब को अपडेट किया था, मतलब उसमें से कुछ चेंज था, अपडेट किया। अद्यतन करने वाले कौन थे? गुरु ग्रंथ साहिब की रचना तो गुरु नानक ने कर दी थी, लेकिन उसमें चेंज, कुछ परिवर्तन लाने का काम गुरु अर्जुन देव ने किया था। गुरु अर्जुन देव को जहांगीर ने जहांगीर ने मौत की सजा दी थी, जहांगीर ने मौत की सजा दी थी, क्योंकि जहांगीर के बेटे को इन्होंने संरक्षण दिया था, खुसरो को मौत की सजा दी थी, सजा दी। ठीक है, ये पॉइंट याद रखेंगे। यहाँ एक बात और याद रखना है कि एक हुए गुरु तेग बहादुर, गुरु तेग बहादुर। और गुरु तेग बहादुर को औरंगजेब ने मरवा दिया था, औरंगजेब ने हत्या करवा दिया था, हत्या करवाई थी, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। यहाँ पर सबसे अंतिम गुरु जो थे सिख धर्म के, अंतिम गुरु ये कहलाए आपके गुरु गोविंद सिंह, गुरु गोविंद सिंह कहलाए। गोविंद सिंह ये दसवें गुरु थे, दसवें गुरु थे। इसके बाद इन्होंने गुरु परंपरा को ही समाप्त कर दिया। और इनका जो जन्म है ये पटना साहिब या पटना सिटी के नाम से जिसको जानते हैं, पुराना पटना, वहां पर इनका जन्म हुआ था। तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रखेंगे। करेक्ट आंसर हम फर्स्ट का ही लगा के निकल रहे हैं, ठीक है। इसमें से गुरु अंगद के द्वारा गुरुमुखी लिपि का आविष्कार हुआ, अर्जुन देव ने गुरु ग्रंथ साहिब को अपडेट किया था, जहांगीर ने इनको मौत की सजा दी, तेग बहादुर को औरंगजेब ने मौत की सजा दी, अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह थे, ये दसवें गुरु थे, इन्होंने पटना साहिब में इनका जन्म हुआ था और इन्होंने गुरु परंपरा को समाप्त कर दिया, गुरु परंपरा को इन्होंने समाप्त कर दिया, परंपरा को समाप्त कर दिया था। इसके जगह पे इनको उन्होंने कहा कि गुरु ग्रंथ साहिब को ही मानना पड़ेगा आपको गुरु, ठीक है। तो करेक्ट आंसर यहां पे निकल के आ रहा है एक, करेक्ट आंसर ए। आइए क्वेश्चन नंबर सेकंड पे, सेकंड पे, सेकंड पे। ओके, तुलुगमा क्या है? तुलुगमा एक्चुअली में एक युद्ध नीति है, युद्ध नीति। ये नीति बाबर के द्वारा, बाबर के द्वारा उज्बेकों से लिया गया था। उज्बेकों बोले तो उज्बेकिस्तान के योद्धाओं से से लिया गया था या सीखा गया था, ठीक है। इस युद्ध नीति को तुलुगमा कहा जाता है। तो बाबर के द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली सैन्य रणनीति जो है इसी को तुलुगमा के नाम से जानते हैं। बाबर द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली सैन्य रणनीति को हम तुलुगमा के नाम से जानते हैं। तो सेकंड का करेक्ट आंसर हमारे पास निकल के आया सी, सी, ठीक है। बाबर जो है पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में इसने पानीपत की प्रथम लड़ाई लड़ी, पानीपत की प्रथम लड़ाई, ठीक है। और इसमें इब्राहिम लोदी जो दिल्ली सल्तनत का शासक था उसकी हार हुई और उसी के साथ दिल्ली सल्तनत का भी कहानी खत्म हो गया और मुगल वंश की स्थापना बाबर ने की। पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में इसने खानवा का युद्ध लड़ा, खानवा युद्ध, और इसमें क्या किया, राणा सांगा को पराजित किया, राणा सांगा को पराजित किया बाबर ने, पराजित किया, ये ध्यान रखेंगे। पंद्रह सौ अट्ठाईस में फिर ये लड़ाई लड़ा, जब तक रहा लड़ाई लड़ता रहा। पंद्रह सौ अट्ठाईस चंदेरी का युद्ध, चंदेरी का युद्ध, इसमें दक्षिणी भारत के शासक इसने मेदिनी राय को पराजित किया, मेदिनी राय को इसने हराया, पराजित किया। ठीक है, यहाँ ये भी ध्यान रखना है, इसको कलंदर के नाम से भी जाना जाता है, कलंदर कहा जाता है, मतलब उदार था ये, उदारता के कारण से। जब ये पानीपत की प्रथम लड़ाई जीत गया था तो इसने अपने काबुल में या अफगानिस्तान काबुल वासी को एक एक चांदी के सिक्के दिए थे, तो इसको कलंदर के नाम से जाना गया। ठीक है, इसका जो मकबरा है, मकबरा वो काबुल में है, काबुल में है। ठीक, तो ये पूरी कहानी बाबर की थी और उसकी ये तुलुगमा नीति थी, तुलुगमा नीति हुई थी। ठीक है, तो करेक्ट आंसर सेकंड का है सी, सी जो है करेक्ट आंसर है। आइए क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आते हैं। डैश पर अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के विद्रोहियों का नेतृत्व करने के आरोप में मुकदमा चलाया गया और रंगून निर्वासित कर दिया गया, जहां उनका अठारह सौ बासठ में निधन हो गया। ये थे अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर, अंतिम मुगल बादशाह, अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर, जिनको रंगून निर्वासित कर दिया गया। यहां एक बात मैं बता दूं, मुगल शासक तीन ही ऐसे हैं जिनका मकबरा भारत के बाहर है। बाबर, इसका काबुल हो गया, जहांगीर लाहौर हो गया, और एक आ गए बहादुर शाह जफर, जफर ही सीधा मैं लिखता हूं, जहां बर्मा हो गया, म्यांमार हो गया। ठीक है, भारत से बाहर। बाद बाकी जो मुगल शासक हैं उन सब का मकबरा भारत में है, बाहर से, भारत से बाहर तीन का ही है, बाबर, जहांगीर और जफर। ठीक, तो यहाँ पर बहादुर शाह जफर जो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में लगा था। ध्यान रखिएगा कि दिल्ली में दिल्ली में बहादुर शाह जफर जफर तथा बख्त खां ने, बख्त खां जो इसका सैनिक था, बहादुर शाह जफर का सैनिक था, उसने अठारह सौ सत्तावन की अगुवाई की दिल्ली। कानपुर की बात करें तो अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में नाना साहब थे, यहाँ का नेतृत्व किया नाना साहब। लखनऊ की बात करें तो बेगम हजरत महल, बेगम हजरत महल थी लखनऊ में। कानपुर हो गया, दिल्ली हो गया, लखनऊ हो गया। फैजाबाद की बात करें, फैजाबाद तो अहमदुल्ला, अहमदुल्ला, ठीक है, अहमदुल्ला, इन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध, इन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध फतवा जारी किया था। क्या किया था? फतवा जारी किया था, ठीक है। और अंग्रेज ने अंग्रेज ने पचास हजार का इनाम रखा था, पचास हजार का इनाम रखा था अहमदुल्ला पर। सबसे बड़े दुश्मन यही थे। झांसी की बात करें तो लक्ष्मीबाई थी, लक्ष्मीबाई थी। बिहार की बात करें जगदीशपुर की, जगदीशपुर तो बाबू कुंवर सिंह थे, कुंवर सिंह थे। तो इस प्रकार से ये सारे नायक थे जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन में भाग लिया था। इसमें एक तात्या टोपे थे, तात्या टोपे, तात्या टोपे जिनके साथ गद्दारी किया उनके दोस्त मान सिंह ने, मान सिंह ने गद्दारी किया, धोखा किया, धोखा दिया, धोखा दिया तथा अंग्रेजों के हवाले कर दिया, अंग्रेजों के हवाले कर दिया। किसको? तात्या टोपे को। तो तात्या टोपे को धोखा देने वाला अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में कौन था? तो मान सिंह था। करेक्ट आंसर क्या होगा? मान सिंह, मान सिंह था, ठीक है। तो यहां पर थर्ड का करेक्ट आंसर क्या निकला? बी। थर्ड का करेक्ट आंसर आपके पास निकल के आया बी, बी, ठीक है। इतने पॉइंट्स इसमें है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आइए। उस गवर्नर जनरल का नाम बताइए जिसने पैरामाउंटिस नामक नीति का आरंभ किया। पैरामाउंटिस यानी सर्वोच्चता, यानी ब्रिटिश जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उसकी सर्वोच्चता को स्थापित करने वाला वॉरेन हेस्टिंग्स था। वॉरेन हेस्टिंग्स सत्रह सौ तिहत्तर में ये बंगाल का गवर्नर जनरल बनता है, बंगाल का गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल बनता है। उसके बाद इसने क्या किया, सत्रह सौ तिहत्तर में ही सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की, जिसको हम सर्वोच्च न्यायालय कहते हैं, सर्वोच्च न्यायालय, ठीक है, न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना की। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में इसने मदरसा की स्थापना की मुस्लिम शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए। यहाँ ध्यान रखना है, सत्रह सौ चौरासी में Asiatic Society of Bengal, Asiatic Society of Bengal की स्थापना भी की गई थी इसी के शासनकाल में विलियम जॉन्स के द्वारा, विलियम जॉन्स के द्वारा। और एक बात और याद रखिएगा कि विलिकिंस नाम के एक अंग्रेज विद्वान ने, विलिकिंस ने ने गीता तथा हितोपदेश, जो कि हिंदू हितोपदेश जो कि हिंदू धर्म ग्रंथ था, हितोपदेश का इंग्लिश ट्रांसलेशन इसी के समय में किया था, इंग्लिश ट्रांसलेशन इसी के समय में किया था। और देसी रियासत के साथ, देसी रियासत प्रिंसियली स्टेट जिसको कहते हैं, के साथ इसने इसने मतलब वॉरेन हेस्टिंग्स ने ring of fence, ring of fence जो पैरामाउंटी से ही संबंधित था, यानी घेरे की नीति बनाई थी। सीधा क्वेश्चन पूछेगा कि रिंग ऑफ फेंस, घेरे की नीति किसके द्वारा तैयार की गई थी, तो वॉरेन हेस्टिंग्स के द्वारा तैयार की गई थी। तो फोर्थ का करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारे पास क्या निकल रहा है, डी निकल रहा है, ठीक है। और ये इतने पॉइंट्स हैं जो उसके समय में हुए या उसने किए, ठीक। तो करेक्ट आंसर फोर का आया डी, डी जो है करेक्ट आंसर फोर का है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं, फिफ्थ की ओर। इनमें से दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन पर प्रथम श्रेणी का डिब्बा छोड़ने से मना करने पर गांधी जी को रेलगाड़ी से बाहर फेंक दिया गया था? स्टेशन का नाम था पिट्स मैरिट्सबर्ग या पीटर मैरिट्सबर्ग इसको कहते हैं। उसके बाद इन्होंने काफी वहां संघर्ष किया। अठारह सौ तिरानवे में इन्होंने अफ्रीका में नटाल इंडिया कांग्रेस की स्थापना की, इंडिया कांग्रेस नाम की संस्था की स्थापना की, ठीक है। उसके साथ इन्होंने टॉलस्टॉय फर्म की स्थापना की, फर्म की स्थापना इसमें फर्म की स्थापना की। फिनिक्स आश्रम की इन्होंने स्थापना की, फिनिक्स आश्रम उन्नीस सौ चार में फिनिक्स आश्रम की स्थापना की। इंडियन ओपिनियन ओपिनियन नामक समाचार पत्र का भी प्रकाशन किया, समाचार पत्र का प्रकाशन किया। ये सारे काम जो है वो करते हैं। उन्नीस सौ पंद्रह को ये अफ्रीका से भारत लौट आए, भारत लौट आए और फिर भारत में आके इन्होंने आंदोलन की शुरुआत की। ये सारा काम उनका अफ्रीका में किया हुआ था। नटाल इंडिया कांग्रेस की स्थापना, टॉलस्टॉय फर्म की स्थापना। टॉलस्टॉय फर्म में इनके साथ इनके साथ कालन बाक था, ठीक है। ये जर्मनी का चित्रकार था, जर्मनी का चित्रकार था, चित्रकार। इसकी सहायता से इन्होंने टॉलस्टॉय फॉर्म की स्थापना की थी। तो फाइव का करेक्ट आंसर हो गया A, Peter Maritzburg, Peter Maritzburg. Question number six पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा जलडमरू मध्य या स्ट्रेट अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ता है? एकदम याद रखना होगा, अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ने वाला मैगलेन स्ट्रेट होता है। Magellan, correct answer D, Magellan Strait होता है, ठीक है। यहां कुछ और देखिए, मलक्का जलडमरू मध्य ये हिंद महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है, हिंद महासागर को हिंद महासागर को जोड़ती है प्रशांत से, पैसिफिक ओशियन से, प्रशांत महासागर से। कौन? मलक्का जलडमरू मध्य। मलक्का के बारे में एक बात और याद रखिएगा, ये मलेशिया को मलेशिया को इंडोनेशिया, या इंडोनेशिया नहीं लिख के मैं सुमात्रा कर दूं, सुमात्रा से अलग भी करती है, अलग करती है। तो दोनों प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, दोनों का आंसर। मलक्का जलडमरू मध्य क्या करता है? मलेशिया को सुमात्रा से अलग भी करता है, हिंद महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ता है। डार्डनेली जलडमरू मध्य जो है ये दक्षिण अमेरिका में है, दक्षिण अमेरिका को उसी के उसके कुछ द्वीप से अलग करता है, कुछ द्वीप से अलग करता है, अलग करता है। इतना आप याद रखेंगे। ये आपका हो गया डार्डेनलीज। पाक जलडमरू मध्य आप जानते हैं ये भारत को श्रीलंका से अलग करता है, भारत को श्रीलंका से अलग करता है, अलग करता है, करता है। ठीक है, ये हो गया। तो करेक्ट आंसर आपके पास क्या निकला यहाँ पे? करेक्ट आंसर निकल के आया C, sorry D, D Magellan जलडमरू मध्य किससे किसको जो जोड़ेगा? अटलांटिक महासागर को, अटलांटिक ओशियन को पैसिफिक ओशियन से जोड़ने वाला मैगलेन स्ट्रेट होता है, मैगलेन स्ट्रेट होता है। ठीक है, करेक्ट आंसर आपके पास निकल के आया डी। क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलिए। क्वेश्चन नंबर सेवन, दो हज़ार आठ से संयुक्त राष्ट्र यूनाइटेड नेशंस जंगलों में संग्रहित कार्बन के महत्व, कार्बन उत्सर्जन में कमी और कार्बन उत्पादन को कम करने हेतु निवेश के संबंध में जागरूकता बढ़ाने के लिए रीड नामक कार्यक्रम संचालित कर रहा है। और इस रीड का फुल फॉर्म क्या है? इस रीड का फुल फॉर्म है reducing reducing emissions reducing emissions from D, D से हो गया deforestation, deforestation and forest degradation, forest degradation. ये एक्चुअली में फुल फॉर्म होता है रीड का, R E D D, read. तो करेक्ट आंसर क्या निकल के आया? रिन्यूएबल एनर्जी नहीं, reducing emission, reducing emission from disintegration, disintegration नहीं है, डिफॉरेस्ट्रेशन है, deforestation, reducing emission from deforestation and forest. Correct answer क्या निकल के आ गया? डी। सेवन का करेक्ट आंसर निकल के आ गया डी। डी जो है सेवन का करेक्ट आंसर है। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर एट, काली मिट्टी, काली मिट्टी, काली मिट्टी को कहते हैं रेगुड़ मिट्टी, लावा मिट्टी, कपासी मिट्टी, ये सब नाम इसी का है। लावा मिट्टी, बेसाल्ट चट्टान से इसका जन्म होता है, बेसाल्ट चट्टान से ये निर्मित होती है काली मिट्टी, एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट, इसमें एल्यूमिनियम, आयरन, कैल्शियम, चूना की प्रधानता होती है, प्रधानता होती है। नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास की कमी होती है, कमी होती है, ठीक है। राजस्थान, महाराष्ट्र, गुजरात, एम पी, छत्तीसगढ़, ओडिशा आदि राज्यों में ये मिट्टी पाई जाती है, ठीक है, ये मिट्टी पाई जाती है। इतने पॉइंट्स हैं इसमें से। अब इस काली मिट्टी के बारे में इतने पॉइंट्स तो आपने जान लिए। जरा क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन कह रहा है काली मिट्टी के बारे में से कौन सा कथन जो है वो सही है। यह मिट्टी के सभी प्रकारों में सबसे उपजा कम उपजाऊ है, सबसे कम उपजाऊ तो नहीं है। यह दक्षिणी पठारों के, ये पॉइंट गलत है, सबसे कम उपजाऊ है, गलत पॉइंट है ये। यह दक्षिणी पठारों के अधिकांश हिस्से में पाई जाती है, ये पॉइंट तो सही है। यह उत्तर भारतीय गंगा के मैदान के अधिकांश भाग, गंगा में तो है ही नहीं है। काली मिट्टी में फास्फोरस नाइट्रोजन प्रचुर होते हैं, उल्टा नहीं होते हैं। पहले बता चुका हूं कि एन पी के की कमी होती है, यानी कुल मिला के सही एक ही आया बी, तो करेक्ट आंसर इसका निकला क्या, बी। बी जो है इसका करेक्ट आंसर है। दक्षिण पठार के अधिकांश हिस्से, वही पठार है महाराष्ट्र, गुजरात, एम पी, छत्तीसगढ़, ओडिशा, मैंने पूरा राज्य लिख दिया, वहां शॉर्ट में लिखा हुआ था, ठीक है। एट का करेक्ट आंसर बी, एट का करेक्ट जो आंसर है वो आपके पास है बी, बी, ठीक। आइए क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर आते हैं चौबीस पे। मुद्रा योजना के तहत ऋण सीमा को बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? मुद्रा योजना एक सरकार की बहुत महत्वपूर्ण योजना है अपने स्टार्टअप को शुरू करने के लिए, बिजनेस को शुरू करने के लिए, और उसकी जो सीमा है अब बीस लाख कर दी गई है। उसकी सीमा को बीस लाख कर दिया गया है। करंट का एक क्वेश्चन है, मुद्रा योजना की सीमा बीस लाख। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने ऐतिहासिक उदयगिरी गुफाओं का दौरा किया, ये किस राज्य में है? ये एक्चुअली में ओडिशा में है। करेक्ट आंसर ए है। और उदयगिरी क्या था? प्राचीन हिंदू धर्म की मूर्तियां मूर्तियां और प्लस में चित्रकारी, चित्र उसमें गुफा में है, जिसको देखने के लिए वहां पे राष्ट्रपति गई थी। ठीक है, प्राचीन हिंदू धर्म की कई मूर्ति बनी हुई है, चित्र रखे हुए हैं। कहां पे है? ओडिशा। पच्चीस का उदयगिरी गुफा फेमस है, ये आप इस नाम को याद रखेंगे, क्वेश्चन आने की संभावना है। उदयगिरी कहां? ओडिशा। पच्चीस का ए ए। आइए, साल चौबीस के सर्वश्रेष्ठ कृषि राज्य पुरस्कार से सम्मानित किसे किया गया? महाराष्ट्र को। करेक्ट आंसर क्या आएगा? महाराष्ट्र को दो हज़ार चौबीस का सर्वश्रेष्ठ कृषि राज्य पुरस्कार मिला है। ठीक है, अलग अलग समय पर केंद्र सरकार जो है इस प्रकार के प्राइज को देती है, इसके बारे में बताती है। तो चौबीस का जो सर्वश्रेष्ठ प्राइज है वो किसको दिया गया? महाराष्ट्र को दिया गया है, महाराष्ट्र को। आइए, ई एस एस एक COMPUTER आधारित प्रणाली है जो उपयोगकर्ता को उद्यमिता, यानी वो बिजनेस अपना खोलना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, तो उससे संबंधित जो आंकड़ा होता है, ठीक है, उसको समझने में, एनालिसिस करने में सक्षम बनाती है, रूपांतरित करने में। तो ई एस एस का एक्चुअली में पूर्ण रूप क्या है, पूर्ण फॉर्म फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म होता है executive support system. E S S का मतलब executive support system, executive service system, senior system, series system, support system. Correct answer क्या निकला? डी। अट्ठाईस का करेक्ट आंसर आपके पास निकला डी, एग्जीक्यूटिव सपोर्ट सिस्टम है ये ई ई सी। क्वेश्चन ये भी आ सकता है, ई एस एस किससे संबंधित? उद्यमिता से संबंधित, उद्यमिता से संबंधित। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर उनतीस, उस प्रथम समर्पित भारतीय खगोलीय मिशन का नाम क्या है जिसका लक्ष्य एक साथ एक्सरे, ऑप्टिकल और यूवी स्पेक्ट्रल बैंड में खगोलीय स्रोतों का अध्ययन करना है? देखिए इसमें कई चीजें हैं, x ray, optical, U V spectral band, इसमें एस्ट्रोनॉमिकली स्टडी, खगोलीय स्टडी करना है। एस्ट्रोसैट था ये, एस्ट्रोसैट बहुत पुराना क्वेश्चन पूछ लिया गया है, जहां तक मुझे याद है ये दो हज़ार पंद्रह में लॉन्च किया गया था। ठीक है, और पी एस एल वी से लॉन्च किया गया था। P S L V code number संभवतः सी थर्टी था, ये सही है। P S L V polar satellite launch vehicles इसको कहते हैं, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल्स इसको कहा जाता है। इसी से लॉन्च किया गया था एस्ट्रोसेट को, जो काफी महत्वपूर्ण एक सैटेलाइट था, ये एक उपग्रह था भारत के लिए, इसरो के द्वारा इसको लॉन्च किया गया था। ठीक है, उनतीस का हुआ ए, करेक्ट आंसर उनतीस का क्या आया? ए। हाँ बिल्कुल उनतीस का करेक्ट आंसर है ए ए। आइए क्वेश्चन नंबर Thirty one, Microsoft word में पेस्ट स्पेशल डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए शॉर्टकट कुंजी क्या होती है? शॉर्टकट कुंजी जो होती है ये होती है कर्टेल एल प्लस we, ठीक है, करेक्ट आंसर सी। ये जो करेक्ट सी ऑप्शन है ये इसका सबसे बेस्ट आंसर है। पेस्ट स्पेशल डायलॉग बॉक्स खोलने के लिए इसी का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो इकतीस का करेक्ट आंसर आया सी। इकतीस का करेक्ट जो आंसर है वो आपके पास सी है। निम्नलिखित में से कौन से स्थान को अद्वितीय प्राकृतिक पर्यावरण होने की वजह से यूनेस्को द्वारा उन्नीस सौ पचासी में वैश्विक विरासत स्थल घोषित किया गया? ये भी एक टफेस्ट क्वेश्चन आएगा क्योंकि नाइनटीन एटी फाइव में यह घटना हुई थी, ये आपको याद रखना पड़ेगा जब आप स्टेटिक पढ़ेंगे। करेक्ट आंसर है मानस वन्यजीव अभ्यारण्य असम। असम को यूनेस्को के द्वारा उन्नीस सौ पचासी में ही वैश्विक विरासत स्थल घोषित किया गया था अभ्यारण्य को, ठीक है। यहां कुछ बात मैं बता दूं, अभ्यारण्य जो है, अभ्यारण्य ये भारत में अभी पांच सौ तिहत्तर हैं टोटल, ठीक है। और ये कुल क्षेत्रफल का कुल क्षेत्रफल का तीन पॉइंट आठ सात परसेंट कंटेन करते हैं, तीन पॉइंट आठ सात परसेंट। अभ्यारण्य क्या होता है? किसी विशेष जीव विशेष जीव जंतुओं को संरक्षित करने के लिए संरक्षित करने की की एक व्यवस्था होती है, ये व्यवस्था होती है, ठीक है। सरकार के द्वारा नोटिफिकेशन निकाला जाता है और तब इसको बनाया जाता है अभ्यारण्य को, ठीक। यहाँ पे एक बात और मैं बता दूं कि एक होता है नेशनल पार्क, राष्ट्रीय उद्यान, नेशनल पार्क, नेशनल पार्क की संख्या अभी एक सौ पाँच है, कहीं कहीं पे एक सौ छह मिलता है, दोनों आप याद रखेंगे, ऑप्शन में आएगा तो आप लगाएंगे, ठीक है, एक सौ पाँच। और ये कुल क्षेत्रफल का, कुल भौगोलिक क्षेत्रफल का लगभग एक पॉइंट तीन पाँच परसेंट होती है, लगभग एक पॉइंट तीन पाँच परसेंट होती है। यहाँ मैं एक चीज बताना चाहता हूं कि राष्ट्रीय उद्यान जो होते हैं ये अहस्तक्षेपणीय क्षेपणीय जोन होते हैं, यानी यहाँ पर मानव हस्तक्षेप वर्जित होता है, मानव हस्तक्षेप वर्जित होता है, जब तक कि सरकार न कहे कोई व्यक्ति उसमें नहीं जा सकता। और नेशनल पार्क जो होता है किसी विशेष जीव के लिए नहीं होता है, एक क्षेत्र के सभी जीवों को बचाने के लिए होता है, सभी जीवों को सभी जीवों को संरक्षित रखने के लिए इसका उपयोग किया जाता है, ठीक ना। तो करेक्ट आंसर यहां पर पैंतालीस का क्या आया? बी। पैंतालीस का करेक्ट आंसर जो है आपके पास बी आया, बी आया, ठीक, बी।
To killer एक मॉकिंग बर्ड के लेखक कौन है? To kill a mockingbird के लेखक कौन है? ये एक बुक है, इस बुक का आपको राइटर का नाम बताना है, तो हार्पर ली है। देखिए एक बात ध्यान से, जो राइटर वाली बात होती है ना कि कौन सा बुक कौन से राइटर, इसमें याद करने के सिवा कोई रास्ता नहीं बचता है। तरीका क्या है, जैसे क्वेश्चन का डिस्कशन हुआ, इसमें तो कोई डिस्कशन ही नहीं है, ये तो सीधे क्वेश्चन का आंसर हमने बता दिया और यही होगा भी। अब इसको आप अलग से नोट कर लेंगे कहीं पेज में कि इस बुक के ये लेखक थे, ऐसे करके कई सारे डिस्कशन में कम से कम तीस पैंतीस ऐसे राइटर आ जाएंगे, उसी में से क्वेश्चन कहीं न कहीं संभावना बनती है एक फंस जाए तो अच्छा रहे। तो ये तरीका इसका होता है, है? तो इसको आप जो है अलग से एक कलेक्ट करके इसको रखेंगे, तीस पैंतीस चालीस जो भी हो जाए, ये सबसे बेस्ट तरीका है, क्योंकि याद करने के सिवा इसमें और कोई रास्ता है ही नहीं। तो छियालीस का करेक्ट आंसर आपके पास निकला डी, छियालीस का डी। भारत में राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस कब मनाया जाता है? भारत में राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस इक्कीस अप्रैल को मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा, इक्कीस अप्रैल को राष्ट्रीय लोक सेवा दिवस मनाया जाता है। बाईस जो अप्रैल है ये पृथ्वी दिवस होता है, ध्यान दीजिएगा, पृथ्वी दिवस। बाईस मार्च है ये जल दिवस होता है, जल दिवस। बाईस मई है ये जैव विविधता दिवस होता है, जैव विविधता दिवस होता है, ठीक है। तो ये तीनों पर्यावरण से अच्छा। पांच जून जो है, पांच जून ये पर्यावरण दिवस होता है, विश्व पर्यावरण दिवस। इतने पॉइंट को आप याद रखेंगे, ठीक है, इससे काम आपका निकलेगा। तो करेक्ट आंसर सी का क्या आया? इक्कीस अप्रैल। सैंतालीस का करेक्ट आंसर आया सी, सैंतालीस का करेक्ट आंसर आपके पास आया C, C, C. Question number अड़तालीस, नौ वर्ष को अलग अलग भागों में विभिन्न नामों से मनाया जाता है। नौ वर्ष जो मनाने की परंपरा है, ठीक है, जैसे आप पंजाब अगर चले जाइए तो नौ वर्ष का ही त्योहार वो मनाते हैं बैसाखी के रूप में, ठीक है, बैसाखी के रूप में मनाया जाता है, तो एक नाम हुआ। इसी प्रकार का नाम है ये नवरेह, उगादी, बिसु, पाना संक्रांति। कौन किससे संबंधित है, किस किस राज्य में, ये पूछ रहा है। तो देखिए नवरेह जो है ये कश्मीरी हिंदू नववर्ष है, कश्मीर का हिंदू नववर्ष है नवरेह, तो क्या आ गया डी। उगादी जो है ये तेलुगु नववर्ष है, उगादी सी। बिसु जो है ये मलयाली नववर्ष होता है, मलयालम में जो है बिसु नाम से नववर्ष को मनाया जाता है। और पाना संक्रांति जो है ये उड़िया नववर्ष है, तो यहां आ गया बी, ठीक। तो D C A B, D C A B.
ये करेक्ट आंसर डी है इसमें, डी सी ए बी, ठीक है। करेक्ट आंसर जो है वो आपके पास क्या निकल के आया, डी सी ए बी है यहाँ पे, डी सी बी, ठीक है, ए बी सी। तो करेक्ट आंसर इसमें से आ गया अड़तालीस का, अड़तालीस जो है उसका करेक्ट आंसर आ गया आपके पास डी, ठीक। ये सारे नौ वर्ष होते हैं जो अलग अलग टाइम पर मनाए जाते हैं अलग अलग भारत के हिस्से में, ठीक है, नौ वर्ष। और इसे भारत का अगर देखें, भारत का तो जो राष्ट्रीय पंचांग हमारा स्वीकार किया है सरकार ने, पंचांग जो स्वीकार किया है वो एक्चुअली में किया है कनिष्क के द्वारा, कनिष्क के कनिष्क के द्वारा जो शक संवत शुरू किया गया था, शक संवत, और ये कब था, अठहत्तर ईस्वी में शुरू किया गया था। और इसका प्रथम महीना क्या होता है, प्रथम माह जो हिंदी का होता है वो चैत्र होता है। यहीं से हमारे नौ वर्ष की शुरुआत होती है। ये इक्कीस या बाईस तारीख को होता है, बाईस तारीख को, और चैत्र से ही हमारी शुरुआत होती है। जनवरी फरवरी हमारा नहीं होता, जो हिंदी का हमारा अपना चलता है, ठीक है, राष्ट्रीय पंचांग हिंदी वाला, वो शक संवत चलता है। कनिष्क के द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। ये कुषाण वंश का शासक था, कुषाण वंश का ये शासक था, कनिष्क का ये शासक था, एक महान शासक था ये, ठीक है। तो अड़तालीस का करेक्ट आंसर डी निकला, अड़तालीस का करेक्ट आंसर है डी। आइए क्वेश्चन नंबर चालीस, आपका नाम क्या है सर? वाह, देखिए वैसे नाम में तो बहुत कुछ रखा नहीं होता है, काम ही महत्वपूर्ण होता है निरंजन जी। वैसे नाम मेरा हिमांशु है, ठीक है, हिमांशु कुमार या हिमांशु सर जो भी कहिए। अल्लाह रखा के नाम से लोकप्रिय अल्लाह रखा कुरैशी एक भारतीय वादक हैं। अल्लाह रखा कुरैशी एक फेमस तबला वादक हैं, ध्यान दीजिएगा, तबला वादक हैं, ठीक है। यहाँ पे एक दो का नाम और मैं लिख दूं, शिव कुमार शर्मा, शिव कुमार शर्मा जो हैं, शर्मा, ठीक है, शिव कुमार शर्मा ये संतूर वादक हैं, संतूर वादक, प्रसिद्ध संतूर वादक हैं शिव कुमार शर्मा, ठीक है। और पंडित रविशंकर की बात अगर करें, रविशंकर, रविशंकर, ठीक है, रविशंकर, तो ये सितार वादक हैं, फेमस सितार वादक। ये शिव कुमार शर्मा पे कई क्वेश्चन एग्जाम में आ चुका है, तो ये आप याद रखेंगे, इसीलिए मैं लिख रहा हूं। और बिस्मिल्लाह खां की बात तो आप जानते ही होंगे, बिस्मिल्लाह खां भारत रत्न विजेता हैं, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह खां ये सहनाई वादक हैं, सहनाई ये वादक हैं। तो इतने पॉइंट्स आप याद रखेंगे। अल्लाह रखा कुरैशी जो थे तबला वादक थे, तबला वादक थे, ठीक है ना। ओके, आइए उनचास के बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर पचास की ओर, पचास की ओर आते हैं क्वेश्चन नंबर पचास की ओर।
सॉरी सिक्सटी सिक्स है अब ये। हिमालय की बाह्यतम पर्वत श्रेणी शिवालिक है, बड़ी अच्छी बात है, जिसकी ऊंचाई नौ सौ से ग्यारह सौ मीटर के बीच है और इसकी चौड़ाई कितनी होती है। अच्छा, मैं पूरा इसमें डायग्राम बना के, डायग्राम नहीं पूरा आपका खींच देता हूं ये कि हिमालय की कितनी चोटियां और क्या क्या होता है। हिमालय को एक्चुअली में ऊंचाई और चौड़ाई के हिसाब से तीन भागों में बांटा जाता है। एक को कहते हैं हिमाद्री, क्या कहते हैं एक को? हिमाद्री। हिमाद्री को सर्वोच्च हिमालय ये कहा जाता है या सर्वोच्च हिमालय, सर्वोच्च हिमालय कहलाता है ये। दूसरा होता है हिमाचल श्रेणी, हिमाचल या मध्य हिमालय, मध्य हिमालय, मिडिल हिमालय, या इसको लघु हिमालय भी कहते हैं। कंफ्यूज नहीं होना है, अलग अलग नाम दिया हुआ है, तीनों आप याद रखेंगे। और तीसरा होता है शिवालिक, शिवालिक जिस पर क्वेश्चन पूछा है, या इसको बाह्य शिवालिक कहते हैं, बाहरी शिवालिक, बाह्य बाह्य हिमालय कहिए, बाह्य हिमालय कहते हैं, ठीक ना। ये तीन हो गए, बाह्य हिमालय कहते हैं। अब इसमें से हिमाद्री या सर्वोच्च हिमालय जो है, इसकी आप अगर ऊंचाई देखते हैं तो ये छह हज़ार मीटर औसत होता है, सबसे ऊंचा यही होता है। चौड़ाई अगर आप देखिए इसकी तो एक सौ बीस से एक सौ नब्बे किलोमीटर, ये एक सौ नब्बे किलोमीटर इसकी चौड़ाई होती है, एक सौ नब्बे किलोमीटर इसकी चौड़ाई होती है, ठीक है। जितने भी आपको ऊंची चोटी मिलेगी, जैसे एवरेस्ट हो गया, एवरेस्ट, कंचनजंघा, कंचनजंघा, नंगा पर्वत, नंदा देवी, नामचा बरवा जो अरुणाचल प्रदेश में है, कामेत, ये सभी जो हैं ये सब हिमाद्री या सर्वोच्च हिमालय में आते हैं। अब आइए लघु हिमालय। लघु हिमालय की जब बात करें तो इसमें ऊंचाई जो होती है वो सैंतीस सौ से पैंतालीस सौ मीटर होती है, पैंतालीस सौ मीटर होती है, सैंतीस सौ से पैंतालीस मीटर। और चौड़ाई जो होती है ये अस्सी से लगभग सौ किलोमीटर होती है, ठीक। इसमें कुल मिला के आप मान के चलिए कि पीर पंजाल, धौलाधर, धौलाधर, मसूरी, महाभारत श्रेणी, ये सब जो है ये आपको मिलेगा कहां? हिमाचल या मध्य हिमालय, लघु हिमालय में। क्वेश्चन अगर ये पूछ दे कि हिमालय का वो कौन सा भाग है जो स्वास्थ्यवर्धक पर्यटन के लिए जाना जाता है, कोई बीमार आदमी भी वहां जाए तो वो स्वस्थ हो जाएगा, जैसे मसूरी वगैरह, तो ये जो है हिमाचल मिडिल हिमालयाज में आते हैं, हिमाचल श्रेणी। अब आइए शिवालिक की ओर। शिवालिक में अगर आप देखें इसकी ऊंचाई, वो तो लिखा ही हुआ था नौ सौ से बारह सौ मीटर के आसपास होता है, ग्यारह सौ भी चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। और जो इसकी सॉरी इसकी जो ऊंचाई ये है, और चौड़ाई अगर देखें इसकी तो चौड़ाई इसकी दस से पचास किलोमीटर होती है, पचास किलोमीटर होती है। इसमें क्या होता है, भाबर तथा तराई प्रदेश पाए जाते हैं, तराई प्रदेश इसमें पाए जाते हैं। भाबर प्रदेश जो होती है ये कंकरीली होती है, कंकरीली, और ऐसी कंकरीली होती है कि नदी वगैरह इसके नीचे से बहेगी, ऊपर आपको सूखा दिखेगा, रेत और कंकरीली। तराई प्रदेश जो होता है ये मुख्य रूप से दलदली प्रदेश होता है, दलदली क्षेत्र होता है, ठीक है, दलदली क्षेत्र होता है। इस तरह से विभाजन होता है। तो करेक्ट आंसर आप क्या निकालेंगे? बाह्यतम श्रेणी शिवालिक की चौड़ाई पूछा है तो दस से पचास किलोमीटर, तीस से पचपन, पंद्रह से बीस, दस से पचास सेंटीमीटर। वाह, बहुत बढ़िया है। ये सेंटीमीटर मिस्टेक है, गलत है, किलोमीटर लिखा होगा और तब करेक्ट आंसर क्या निकल के आएगा? सी। सी इसका करेक्ट आंसर होगा। यहां सेंटीमीटर को हटाइए, किलोमीटर लिखिए, ठीक है। तो इस तरह से हमने देखा कि क्वेश्चन का जो आंसर है छियासठ का वो निकल के आपके पास आ रहा है सी। सी जो है छियासठ का करेक्ट आंसर है, ठीक है, छियासठ का करेक्ट आंसर है। टेस्ट कहां पर हो रहा है? टेस्ट मेरे दोस्त सुभाष पाल हैं ये। टेस्ट भिखना पहाड़ी में तो हो ही रहा है और सेंटर का मैं नहीं का जानता हूं, लेकिन भिखना पहाड़ी में टेस्ट होता है, ठीक है। ये टेस्ट आप दे सकते हैं। हाँ मैं ही बता रहा हूं, कोई क्यों बताएगा, ठीक है। टेस्ट भिखना पहाड़ी में होता है और सेंटर पे होता है कि नहीं, इनकी इंफॉर्मेशन मैं लेके आपको बता दूंगा मैनेजमेंट से। उतनी जानकारी एक्चुअली मेरे पास नहीं होती है, लेकिन यहाँ पे होता है संभवतः टेस्ट ये, ठीक। और अगर कोई दिक्कत हो इसमें तो मैं एक बार कंफर्म करके आपको बता दूंगा ये, ठीक है, अगले क्लास में। अलका शर्मा करें, हेलो सर जी, मैं अलका बिहरा से हूँ। क्या मतलब हुआ जी आपका, समझ नहीं आया। रिजल्ट वाले लिस्ट में मेरा नाम नहीं है सर। नहीं है तो मैनेजमेंट से बात कीजिए सर एक बार, ठीक है। रिजल्ट वाले में क्यों नहीं नाम आपका है? टेस्ट दिए तो रिजल्ट तो आना चाहिए, क्यों नहीं आया, ठीक है, बात कीजिए एक बार। सत्ताईस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को संविधान सभा की बहस में किसने कहा, मेरा मानना है कि अलग निर्वाचन क्षेत्र अल्पसंख्यकों के लिए आत्मघाती होंगे? ये गोविंद बल्लभ पंत के द्वारा कहा गया था। डी यहां पे करेक्ट आंसर है। गोविंद बल्लभ पंत ने इस बात को कहा था। देखिए हमारा जो संविधान सभा है, संविधान सभा का निर्माण, संविधान सभा का निर्माण किसकी सिफारिश पे हुआ था? कैबिनेट मिशन की सिफारिश पे, कैबिनेट मिशन की सिफारिश पे हुआ था, जो उन्नीस सौ छियालीस में गठित किया गया था। इस कैबिनेट मिशन में तीन सदस्य थे, Pethick Lawrence, A B Alexander Zehnder और स्टेफर्ड क्रिप्स। ये तीन जो लोग थे ये इस कैबिनेट मिशन में थे और इस कैबिनेट मिशन की सिफारिश पे संविधान सभा का निर्माण हुआ था। ठीक है, पहली बात तो ये। दूसरी बात ये, ये जो संविधान सभा थी, संविधान सभा, इसमें याद रखिएगा स्वतंत्रता से पहले से पूर्व पूर्व कुल सदस्य जो थे, सदस्य तीन सौ नवासी थे। स्वतंत्रता के पश्चात यानी उन्नीस सौ सैंतालीस के विभाजन के पश्चात के पश्चात इसमें कुल रह गए थे सदस्य मात्र दो सौ निन्यानवे। दो सौ निन्यानवे जो थे सदस्य, इसमें दो सौ उनतीस ब्रिटिश प्रांत से से ब्रिटिश प्रांत से दो सौ उनतीस थे और सत्तर जो थे ये देसी रियासत या प्रिंसियली स्टेट से थे, देसी रियासत से थे। ठीक है, संविधान सभा की प्रथम बैठक, प्रथम जो बैठक इसकी हुई थी नौ दिसंबर को उन्नीस सौ छियालीस को। ठीक है, इसमें क्या हुआ था? सच्चिदानंद सिन्हा प्रथम अस्थायी अध्यक्ष चुने गए थे, अस्थायी अध्यक्ष चुने गए थे। बाद में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी अध्यक्ष नियुक्त किया गया, अस्थायी अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। ठीक है, किसको? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। इस तरह से दोनों पॉइंट याद रखेंगे। और जो तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस की बैठक हुई थी, इस बैठक में उद्देश्य प्रस्ताव पढ़ा गया था। क्वेश्चन आएगा किसके द्वारा? तो जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। इसी उद्देश्य प्रस्ताव के आधार पर संविधान जो है हमारा बनके तैयार हुआ था। तो सड़सठ का करेक्ट आंसर हो गया डी, सड़सठ का करेक्ट आंसर डी।
सर टेस्ट डेली होता है, उत्कर्ष सूर्यवंशी। ऑनलाइन टेस्ट किस ऐप पर होता है सर? एक्चुअली में platform by Naveen Kumar Singh app होगा, उसी पे होता होगा ये, ठीक है। और इसे मैं कंफर्म होकर आपको बताऊंगा। और दूसरी बात ये कि ये सर टेस्ट डेली होता है, डिस्कशन तो आज से शुरू हुआ है मेरे दोस्त, और मुझे लगता है कि केवल सैटरडे और संडे को ये टेस्ट अभी होता है, डेली टेस्ट ये नहीं होता है, ठीक है, जहां तक मेरी जानकारी है। ऑन डिमांड अगर ऐसा बढ़ा तो मे बी स्टार्ट होगा रेगुलर, लेकिन अभी हाल फिलहाल तो सैटरडे और संडे को ही होता है, ठीक है, क्योंकि आज मैं पहला ही डिस्कशन करवा रहा हूं और सेट नंबर टू का करवा रहा हूं, ठीक है। फर्स्ट में अभी हो नहीं पाया है, सेकंड का करवा रहा हूं। आइए क्वेश्चन नंबर अड़सठ, उन्नीस सौ छप्पन के राज्य पुनर्गठन अधिनियम के द्वारा देश में राज्यों की संख्या सत्ताईस से घटाकर कितनी कर दी गई थी? देखिए उन्नीस सौ छप्पन में जो राज्य पुनर्गठन अधिनियम आया था, ये आया था फजल अली आयोग के सिफारिश पर। फजल अली आयोग आयोग जो उन्नीस सौ तिरपन में बनाया गया था भारत सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा ये बनाया गया, और फजल अली आयोग के सिफारिश पर राज्य पुनर्गठन आयोग अधिनियम आया। इसमें क्या किया गया कि दो फोल्ड रखा गया, एक तरफ कहा गया कि राज्य होंगे और दूसरे तरफ यू टी केंद्र शासित प्रदेश होंगे। राज्य उस समय चौदह थे, ठीक है, और एक केंद्र शासित प्रदेश फिर धीरे धीरे बढ़ने लगा, अलग होने लगा था, ठीक। वर्तमान समय में अट्ठाईस राज्य हैं, आठ केंद्र शासित प्रदेश हैं। वर्तमान स्थिति आपकी ये कहती है अट्ठाईस राज्य, आठ केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। तो फजल अली आयोग जो है उन्नीस सौ तिरपन में बना था। इसमें ध्यान रखिएगा, एक था एस के धार आयोग भी आया था, एस के धार उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ अड़तालीस में जे वी पी कमेटी भी बनी थी, कमेटी उन्नीस सौ अड़तालीस में। इन दोनों का विषय था कि भाषा के आधार पे, भाषा के आधार पर राज्य का विभाजन, राज्य का विभाजन, भाषा के आधार पे राज्य का विभाजन, ठीक है, ये था एस के धार उन्नीस सौ अड़तालीस, जे वी पी कमेटी उन्नीस सौ अड़तालीस, ठीक है, राज्य का विभाजन। ये कमेटी बनाई गई थी जिसने अपनी सिफारिश में कहा था कि भाषा के आधार पे राज्य का विभाजन नहीं होगा। ये दोनों कमेटी का कहना था। तब बना था फिर क्या, फजल अली। एक बात और ध्यान रखना है इसमें, भाषा के आधार पे पहला राज्य, भाषा के आधार पर प्रथम जो राज्य था, प्रथम राज्य ये कौन? तो प्रथम राज्य बना था आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर बनने वाला प्रथम राज्य था। करेक्ट आंसर अड़सठ का क्या निकला? डी, चौदह कर दिया गया था, राज्यों की संख्या चौदह हो गई थी, ठीक है, अड़सठ। आइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट उनसठ, भारत के संविधान के अनुसार इनमें से कौन सा किसी नागरिक का मूल कर्तव्य नहीं है? मूल कर्तव्य ओरिजिनल संविधान में नहीं था। मूल कर्तव्य को बयालीसवें संविधान संशोधन संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया। इसके लिए भाग चार ए तथा अनुच्छेद इक्यावन ए भारत इक्यावन ए जोड़ा गया संविधान में संशोधन करके, ठीक है, ठीक। ये व्यवस्था रूस से ली गई। ये जो व्यवस्था है मौलिक कर्तव्य की, रूस के संविधान से ली गई थी, रूस से ली गई ली गई, ठीक है। प्रारंभ में मौलिक कर्तव्य दस थे, वर्तमान में संख्या इनकी कितनी है? ग्यारह है, ठीक है, सबसे अंत में ग्यारह है, ठीक। और सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर सिफारिश पर सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर जो है ये ये भाग चार ए जोड़ा गया, जिसमें मौलिक कर्तव्य की चर्चा है। अब इस, ठीक है, इतने पॉइंट तो आप याद रखेंगे। मूल कर्तव्य बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़ा गया। इसके तहत संविधान में भाग चार ए अनुच्छेद इक्यावन ए जोड़ा गया। ये व्यवस्था रूस से ली गई। प्रारंभ में मौलिक कर्तव्य दस ही थे, अभी ग्यारह हैं। और सरदार स्वर्ण सिंह समिति के सिफारिश पर ये जो है मौलिक कर्तव्य भारत के संविधान में आया। और भारत के संविधान के अनुसार कौन सा कर्तव्य नहीं है ये कह रहा है। पुरुष और स्त्री को समान रूप से जीविका के पर्याप्त साधन प्राप्त करने का अधिकार ये राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत में होगा। राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, सिद्धांत जो भाग चार में है, मौलिक कर्तव्य भाग चार ए में है, इसलिए कौन सा नहीं है तो यही नहीं है। करेक्ट तो आंसर ए निकल गया, ठीक है। बाद बाकी जितनी भी बातें हैं, स्वतंत्रता के लिए हमारे राष्ट्रीय संघर्ष को प्रेरित करने वाले महान आदर्शों को संजोना, उनका पालन करना, हमारी सामाजिक संस्कृति की गौरवशाली परंपरा का महत्व समझना, देश की रक्षा करना और आह्वान किए जाने पर राष्ट्र की सेवा करना, ये सारा है, ठीक है। तो उनसठ का करेक्ट आंसर है ए, उनसठ का करेक्ट आंसर है। इतने पॉइंट को आप याद रखेंगे, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवेंटी पे आते हैं। सेवेंटी, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के कार्यालयों की स्थापना निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत की गई थी? करेक्ट आंसर है उन्नीस सौ उन्नीस। भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस में स्पीकर डिप्टी स्पीकर के कार्यालय की स्थापना की गई। उन्नीस सौ उन्नीस में कुछ और भी हुआ था, जैसे राज्य में द्वैध शासन, द्वैध शासन की शुरुआत हुई थी राज्य में, कहां से? भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के द्वारा ही हुई थी, ठीक है। राज्य सरकार, इसमें प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष निर्वाचन की शुरुआत, निर्वाचन डायरेक्ट इलेक्शन कहां? भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस के साथ हुआ था, ठीक है। उन्नीस सौ पैंतीस में अगर आएंगे तो एक संघ का निर्माण, एक संघ का निर्माण, भारत एक संघ होगा, ये किया गया था। एक फेडरल कोर्ट की स्थापना, फेडरल कोर्ट की स्थापना, R B I Reserve Bank of India की स्थापना, द्वैध शासन को राज्यों से समाप्त कर, राज्यों से समाप्त कर केंद्र में लागू किया गया था। केंद्र में लागू करना यह भी हुआ था, लागू करना ये था उन्नीस सौ पैंतीस का। उन्नीस सौ नौ में अगर आते हैं तो एक तो कम से कम याद रखना ही है कि मुस्लिम के लिए सांप्रदायिक निर्वाचन, मुस्लिमों के लिए सांप्रदायिक निर्वाचन की शुरुआत, ठीक है, यहीं से हुई थी, ठीक। तो करेक्ट आंसर सेवेंटी का निकल के आया बी। करेक्ट आंसर सेवेंटी का क्या निकल के आ रहा है? बी। सेवेंटी का करेक्ट आंसर बी, बी, ठीक है, बी।
क्वेश्चन नंबर इकहत्तर पे आइए। एक अर्थव्यवस्था में पूंजी स्टॉक की वृद्धि शुद्ध निवेश या नए पूंजी निर्माण द्वारा मापी जाती है। हाँ देखिए, पूंजी स्टॉक में वृद्धि को हम कैसे मेजर करते हैं, तो जो शुद्ध इन्वेस्टमेंट होता है, प्योर इन्वेस्टमेंट हुआ या जो कैपिटल बना, जो नए पूंजी बने, है ना, उसके द्वारा मापी जाती है। तो कैसे इसको मेजर करते हैं, इसके लिए क्या होता है कि शुद्ध निवेश का मतलब यह होता है कि जो ग्रॉस इन्वेस्टमेंट किया गया है, है ना, देखिए शुद्ध निवेश है, हमेशा जो शुद्ध निकलता है, ठीक है, नेट, तो नेट हमेशा जब भी निकलेगा, देखो इकोनॉमिक्स में सीधा सीधा नेट जब भी निकलेगा तो ग्रॉस में से आप डिप्रेसिएशन को माइनस कर दोगे, डिप्रेसिएशन, ठीक है, जो सकल है हिंदी में उसमें से अगर मूल्य हॉस को माइनस कर दो, मूल्य हॉस जो कीमत घटा, मशीन लगाया गया जो भी बना उसमें जो कीमत घटा उसको घटा देंगे, जो इन्वेस्टमेंट बच गया वही आपका नेट आता है, नेट। तो यहाँ पे जो शुद्ध कह रहा है शुद्ध निवेश, ये एक्चुअली में सी ऑप्शन है, या यहां देखें net investment gross minus depreciation, इससे आपका निकलता है नेट इन्वेस्ट, ठीक है। शुद्ध निकलने के लिए जितना इन्वेस्टमेंट हुआ उसमें से जो मूल्य में कमी आई, उसके मूल्य में कमी जो आई समय के आगे बढ़ने के कारण से, तो इसको घटा देंगे तो आएगा नेट इन्वेस्टमेंट। तो इकहत्तर का करेक्ट आंसर सी, इकहत्तर का करेक्ट जो आंसर है ये आपके पास आया सी। आइए क्वेश्चन नंबर तिरासी, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा जारी किए जाने वाले नए सौ रुपए के नोट में कौन सी विशेषता है, विशेषता क्या है? भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर का हस्ताक्षर नहीं है, फालतू बात है, बिना हस्ताक्षर के तो नोट आएगा नहीं। मूल्य वर्ग संख्या सौ देवनागरी में नहीं लिखा, लिखा हुआ है। सौ का नोट निकाल के आप देख लेंगे, क्वेश्चन का आंसर है निकल जाएगा। नोट का रंग भूरा है, भूरा तो नहीं है, ये एक्चुअली में ब्लू है, लाइट ब्लू टाइप का, रानी की बॉब की आकृति है, ये बात बिल्कुल सही है, करेक्ट आंसर डी। सौ का नोट अगर निकाल के देखो तो इसमें रानी की बॉब की आकृति आती है। देखो सौ का नोट मेरे पास अभी है और इसमें देख रहे हैं कैमरे में अगर दिखता होगा ये वाला जो पार्ट है, ये इसमें लिखा भी हुआ है नीचे रानी की बॉब, है ना, तो रानी की बॉब है। नोट रखते हैं जेब में तो इन चीजों कम से कम ध्यान में रखें, इस पे भी क्वेश्चन आ सकता है। तो रानी की बॉब की आकृति है, करेक्ट आंसर क्या निकल के आया, तिरासी का डी, डी जो है करेक्ट आंसर निकल के आता है, ठीक है। अब इसमें से सूची एक को सात के साथ सूची दो को यहां पर एक्चुअली में मिलाना है, ये यहां कहा जा रहा है, एक के साथ दूसरे को मिलाना है। क्या है भैया देखिए, भिलाई, भिलाई किस किस के सहायता से कौन सा संयंत्र जो है लगाया गया था, कहां कहां, ये कहा जा रहा है। तो भिलाई जो है ये एक्चुअली में ग्रेट ब्रिटेन की सहायता से लगा था, ग्रेट ब्रिटेन की सहायता से, सॉरी भिलाई जो है रूस की सहायता से लगा था।
तो यहां पे ए टू होगा, ए टू। राउरकेला जो है वो जर्मनी की सहायता से लगा था, तो ये आएगा थ्री। दुर्गापुर जो है ये ग्रेट ब्रिटेन की सहायता से डेवलप किया गया था, पश्चिम बंगाल का कारखाना, ठीक है। और बर्नपुर जो है ये Indian Oil and Steel Company one, यानी कुल मिला के कंसेप्ट निकला कि टू थ्री फोर वन, यानी सी आंसर सही है, सी जो है इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। एक बार फिर मैं बता दूं कि भिलाई जो है ये रूस के सहयोग से, राउरकेला जो है जर्मनी के सहयोग से, राउरकेला उड़ीसा, दुर्गापुर पश्चिम बंगाल ग्रेट ब्रिटेन और Burnpur Paschim Bengal Indian Iron and Steel Company, ठीक है। ये तो इस तरह से ये सारे अलग अलग देश के द्वारा हेल्प करके, सहायता करके भारत में ये इस्पात संयंत्र लगाए गए थे। यहाँ पे जो आपका ये इस्पात है यानी स्टील जो होता है, स्टील, ठीक है, ये आयरन प्लस कार्बन का मिक्सचर होता है। कार्बन इसमें जीरो पॉइंट वन से वन पॉइंट फाइव परसेंट तक हो सकता है, ठीक है। अगर स्टेनलेस स्टील की बात करें, स्टेनलेस स्टील, तो उसमें एक कंपोनेंट और बढ़ता है, आयरन, कार्बन और क्रोमियम भी हो जाता है, इसमें क्रोमियम भी आता है, ठीक है। हमारे देश में एक बात और ध्यान रखना है आपको कि इस्पात इस्पात इंडस्ट्री में इंडस्ट्री में कोकिंग कोल का उपयोग होता है, कोकिंग कोल कोल का उपयोग किया जाता है, कोकिंग कोल का उपयोग होता है, काफी अधिक मात्रा में होता है, ठीक है। कोकिंग कोल किस प्रकार के कोयले से बनेगा? कोकिंग कोल जो है बिटुमिनस प्रकार के कोयले से बनता है, बिटुमिनस प्रकार का जो प्रकार के कोयले से यह तैयार होता है, कोयले से तैयार होता है, तैयार होता है, ठीक है। बिटुमिनस प्रकार के कोयले से यह तैयार होता है। क्या? Coking coal. Coking coal का उपयोग कहां? इस्पात इंडस्ट्री में की जाती है, ठीक है। तो चौरासी का करेक्ट जो आंसर निकला वो आपके पास निकला सी। चौरासी का करेक्ट आंसर आपके पास निकला सी, सी, ठीक है, सी। क्वेश्चन नंबर अब आते हैं आपके पास पचासी की ओर। दूसरी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य डैश पर जोर देना था। देखिए जो प्रथम पंचवर्षीय योजना थी इसमें कृषि पर जोर दिया गया था, कृषि पर। नाइनटीन फिफ्टी वन में पंचवर्षीय योजना शुरू हुई, इक्यावन से नाइनटीन फिफ्टी सिक्स तक चली, ठीक।
दूसरी जो पंचवर्षीय योजना थी इसमें उद्योग पर ध्यान दिया गया, उद्योग पर, उद्योग में भारी उद्योग, ये नाइनटीन फिफ्टी सिक्स से इकसठ तक चली, ठीक है। तीसरी जो पंचवर्षीय योजना थी इसमें कृषि उद्योग दोनों पर ध्यान दिया गया, कृषि प्लस उद्योग दोनों पर ध्यान दिया गया, ध्यान दीजिएगा, और ये नाइनटीन सिक्सटी वन से सिक्सटी सिक्स तक चली। तीन पंचवर्षीय योजनाएं भारत में लगातार चली। अब यहां ध्यान रखना है कि नाइनटीन सिक्सटी सिक्स से सिक्सटी नाइन ये योजना अवकाश कहलाता है। योजना अवकाश, प्लान हॉलीडे क्यों कहलाता है? क्योंकि भारत चीन युद्ध, भारत पाकिस्तान युद्ध के कारण से भारत की स्थिति गड़बड़ थी, तो यहां पर पंचवर्षीय योजना नहीं चल के वार्षिक योजना बनाई गई थी। योजना अवकाश इसको कहते हैं, वार्षिक योजना बनाई गई थी, ठीक है, वार्षिक योजना बनाई गई थी, ये ध्यान दीजिएगा। एक बार और कब हुआ था? नाइनटीन सेवेंटी एट से अस्सी के मध्य, ठीक है, अस्सी के मध्य। इसमें भी पंचवर्षीय योजनाएं लगातार नहीं बनी थी यहाँ, और यहाँ पे रोलिंग प्लान आया था, क्योंकि जनता दल की सरकार पहली बार बनी थी इस टाइम में सेंटर में, और उसने पंचवर्षीय योजनाओं को समाप्त कर दिया था। तो रोलिंग प्लान, रोलिंग प्लान ये कब आया था? अठहत्तर से अस्सी के बीच आया था, ठीक है, अठहत्तर से अस्सी। इसमें ध्यान रखिएगा एक कि जो हमारी आठवीं पंचवर्षीय योजना है, आठवीं पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजना, इसका उद्देश्य जो था, इस पे क्वेश्चन एग्जाम में बार बार आता है, इसका उद्देश्य था मानव संसाधन विकास, मानव संसाधन विकास, विकास, ठीक है, मानव संसाधन विकास, ठीक। इसमें यह भी ध्यान रखिएगा कि पंचवर्षीय योजना, पंचवर्षीय योजना योजना ये समाजवादी देशों की पहचान होती है, समाजवादी देश की विशेषता होती है, विशेषता होती है। और भारत में, भारत में यह रूस से लिया गया था, रूस से आया था, रशियन प्लान था ये, जो कि भारत में इंप्लीमेंट किया गया था। आठवीं पंचवर्षीय योजना मानव संसाधन विकास पर केंद्रित थी। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। पंचवर्षीय योजनाएं किस प्रकार की अर्थव्यवस्था वाले देशों की पहचान, तो समाजवादी देश की अर्थव्यवस्था की ये पहचान। भारत में ये कहां से आया? रूस से आया, ठीक है। योजना अवकाश कब हुआ? सिक्सटी सिक्स सिक्सटी नाइन वार्षिक योजना बनी। फिर इक्यानवे बिरानवे में भी वार्षिक योजना बनी थी। अठहत्तर अस्सी रोलिंग प्लान आप याद रखेंगे। करेक्ट आंसर यहां पर क्या हो गया? दूसरी पंचवर्षीय योजना का औद्योगिक क्षेत्र, औद्योगिक क्षेत्र, ठीक है। तो पचासी का करेक्ट आंसर निकला बी, पचासी का करेक्ट जो आंसर है वो बी निकला।
हाँ, तो अभी अभी जो मैसेज आया इससे आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा, ठीक है, आ, कि ऑफलाइन जो टेस्ट है ये सभी सेंटर पे होता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक, सभी सेंटर पे होता है। और जो ये है साढ़े बारह बजे दोपहर में आपके पास सैटरडे और संडे को होता है। तो अभी टेस्ट दो दिन चल रहा है, सैटरडे संडे को, संडे को सभी सेंटर्स पे अवेलेबल है, ये नोटिफिकेशन में आया है, ठीक है, तो आप यहाँ पे देख लीजिएगा। ठीक, आइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे आते हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम का निम्नांकित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है? ये केंद्र सरकार की एक महत्वाकांक्षी कार्यक्रम है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और इसमें से कौन सा एक उद्देश्य नहीं है ये एक्चुअली में कहा जा रहा है। अब पूरे पॉइंट को पढ़ना पड़ेगा तभी समझ में आएगा। पहला देखिए, लाभार्थी बालिका के विवाह के समय डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से नगद अंतरण, ये बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ में नहीं है, ध्यान दीजिएगा, इसका कोई लिंक नहीं है, तो करेक्ट आंसर तो यही हो गया, ठीक है। लिंग पूर्वाग्रह पर आधारित लिंग चयनात्मक उन्मूलन का निषेध, हाँ पहले से आप लिंग उसमें चयन नहीं कर सकते, जो अल्ट्रासाउंड जो होता है उससे पता चलता है बच्चा है कि बच्ची है, और फिर उसका एबॉर्शन होता है, यह है इसमें। बालिका शिशुओं की उत्तरजीविता और संरक्षण को सुनिश्चित करना यह भी है, और शिक्षा और सहभागिता ये भी है, ये तीनों हैं, ये वाला नहीं है। पैसे का डी बी टी, इस सब के लिए जो है ना सुकन्या समृद्धि योजना वगैरह जो है वो काफी महत्वपूर्ण है, जिसमें गार्जियन अपना पैसे जमा करते हैं बच्ची के नाम पे, और एक समय के बाद सरकार जो है प्रॉफिट के रूप में बहुत कुछ उनको देती है, वो सुकन्या समृद्धि योजना वगैरह में है ये। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ में डी बी टी ट्रांसफर नहीं है, तो करेक्ट आंसर छियासी का निकल के आया ए, ठीक है, छियासी का करेक्ट आंसर निकल के आया ए। क्वेश्चन नंबर सत्तासी, भारत की पहली महिला ब्लेड धावक के रूप में किसे जाना जाता है? सीधा सीधा याद रखेंगे कि भारत की पहली महिला ब्लेड धावक जो है वो किरण कनौजिया को जाना जाता है। किरण कनौजिया को भारत की पहली महिला ब्लेड धावक के रूप में जाना जाता है। पहली महिला ब्लेड धावक कौन? किरण कनौजिया, किरण कनौजिया, ठीक है। मिस्टर यूनिवर्स का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय बॉडी बिल्डर कौन थे? मिस्टर यूनिवर्स का खिताब जीतने वाले पहले भारतीय बॉडी बिल्डर ये मनोतोष रॉय थे। Correct answer A, Manotosh Roy, ठीक है। इनको सबसे पहली बार बॉडी बिल्डिंग में मिस्टर यूनिवर्स का खिताब दिया गया था। मिस्टर यूनिवर्स का खिताब इनको मिला था या दिया गया था किनको? बॉडी बिल्डर मनोतोष रॉय को, मनोतोष रॉय को। तो इस तरह से अठासी का करेक्ट आंसर जो है वो आपके पास आया ए। अठासी का करेक्ट जो आंसर है आपके पास निकल के आया ए, ए, ठीक है। तो इस प्रकार से जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन यहाँ पे सारे आपके आर्ट वाले जो सेक्शन थे वो कंप्लीट होते हैं आर्ट्स का, ठीक है। इसके बाद का डिस्कशन कंटिन्यू रहेगा। सेट टू का जो है आज डिस्कशन करवाया गया आर्ट का, ठीक।
चलिए मेरे।
प्यारे प्यारे साथी दोस्त सभी को गुड इवनिंग। तो आज आप लोगों का railway N T P C set number दो, railway N T P C set number दो में REASONING के पूछे गए एक एक क्वेश्चन को हम लोग देखने का काम करेंगे। सभी एक बार कमेंट सेक्शन में जुड़िए और एक एक करके REASONING में आज रेलवे एनटीपीसी में REASONING का जो जो भी क्वेश्चन है एक एक करके सारे क्वेश्चन को हम लोग देखने का काम करेंगे। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर बाईस, बाईस में आपसे क्या पूछा गया उस पर थोड़ा सा ध्यान आप लोग दीजिएगा। तो बोला गया है हेयर सैलून में एक बेंच पर पांच लड़के बैठे हैं। तो ये एक बेंच है जिस पे पांच लड़के हैं, तो पांच का स्थान दे देते हैं, एक दो तीन, ये चार और ये हो गया पांच। अब बोला पी क्यू के बगल में बैठा है। सवाल बोला पी क्यू के बगल में बैठा है। ऐसा कोई भी सवाल हो जहां पर व्यक्ति एक पंक्ति में हो, बेंच पर हो, इस प्रकार से अगर बैठा हो तो फिगर की शुरुआत हमेशा वहां से करना, उस लाइन से करना है जहां किसी भी व्यक्ति का बाएं छोर से या दाएं छोर से उसका स्थान निश्चित दिया गया हो। तो अगर यहाँ पर ध्यान दें तो बोला गया P और Q बगल में है, लेकिन ये छोर से कौन सा स्थान है ये आपका निश्चित नहीं है। तो अभी हम इसको साइड में लिख लेते हैं कि P और Q बगल में है, तो P के राइट में भी Q हो सकता है और लेफ्ट में भी हो सकता है, इसलिए इसका मतलब हुआ ये पड़ोसी है। अब आगे बोला S जो है वह बेंच के बाएं छोर पर बैठा है। अब देखिए पंक्ति का बायां छोर आपका ये हो जाएगा, तो इस बाएं छोर पर पहला व्यक्ति कौन है, S बैठा हुआ है, तो ये स्थान हो गया S का। आगे सवाल में बोला गया टी आर के बगल में बैठा, टी जो है वह आर के बगल में, लेकिन वो कहाँ पर है इस बारे में अभी कोई जानकारी हमारे पास नहीं है। और और आगे बोला टी पी के साथ नहीं बैठा है, मतलब टी और पी जो है ये किसी भी कीमत पर पड़ोसी नहीं होना चाहिए, इसका ध्यान आपको रखना है। अब देखिए आगे बोल रहा पी दाएं से तीसरे स्थान पर बैठा, अगर पी दाएं से तीसरा होगा तो पहला दूसरा तीसरा ये वाला स्थान पी का हो जाएगा, ये जो स्थान आपका होगा ये किसका होगा, पी का। अब देखिए एक और है आर और टी पड़ोसी, अगर ये दोनों पड़ोसी होगा तो पड़ोसी के लिए तो यही दोनों स्थान बच रहे हैं, इसके अलावा तो पड़ोसी और कहीं अब बैठेगा नहीं। लेकिन इसके लिए शर्त यह है कि P के बगल में T नहीं होना चाहिए। अगर P के बगल में T नहीं होगा तो T का स्थान यहाँ रखेंगे और ये वाला स्थान जो है आपका R का हो गया, तो R और T भी पड़ोसी हो गए। अब एक व्यक्ति है Q, P Q के बगल में है, तो ये स्थान Q का हो गया। तब सवाल में पूछा R कहाँ बैठा है, तो पहला ऑप्शन कहता है S और P के बीच में, क्या S और P के बीच में R है, नहीं है, ए नंबर गलत। दूसरा बोल रहा है Q और T के बीच में, Q और T के बीच में R नहीं है, ये भी गलत। तीसरा बोला S और T के बीच में, S और T के बीच में भी नहीं है, ये भी गलत। डी नंबर बोला P और T के बीच में, तो यहाँ देखिए R जो है वह P और T दोनों के बीच में यहाँ बैठा हुआ है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो क्वेश्चन नंबर बाईस का जो आंसर दीजिएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी।
चलिए जितने भी हमारे साथ अभी साथी जुड़े हुए हैं एक बार सभी कमेंट सेक्शन में आ जाइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करने का काम करिए। श्रवण कुमार जी जुड़े हुए हैं, ऋतिक रोशन जी हैं, सभी को बाबू गुड इवनिंग। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को हम लोग देखने का काम करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर बाईस के बाद यहाँ पे क्वेश्चन नंबर तेईस देखिएगा आपसे क्या पूछा गया। तो तेईस में यहाँ मिसिंग नंबर से आपका क्वेश्चन है, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं किया। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है बाबू तीन तीन नौ, तो यदि हम यहाँ करते हैं तीन का स्क्वायर जोड़ तीन का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर आपका होता है नौ, और जोड़ नौ करेंगे तो आपका नंबर होगा अट्ठारह। अट्ठारह भागा दो बराबर यहाँ कितना हो गया नौ, यानी दोनों नंबर का स्क्वायर करके जोड़ा गया और फिर उसको दो से भाग देकर ये बीच का नंबर आपको लाया गया। अब उसी प्रकार आगे यहाँ अगर हम चेक करें तो देखिए यहाँ पर भी आपका क्या हो जाएगा, तो ये हो गया तीन का स्क्वायर, इधर हो जाएगा आपका नौ का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर आपका हो जाता है बाबू कितना नौ, और नौ का स्क्वायर आपका होता है इक्यासी, तो नौ और इक्यासी आपका हो जाता है नब्बे, और नब्बे को जब दो से भाग देंगे तो नंबर आपका होगा पैंतालीस, जो कि यहाँ नंबर आपका है पैंतालीस। सेम पैटर्न आगे भी है आपका, जैसे यहाँ चार है तो चार का स्क्वायर जोड़ आप करेंगे छः का स्क्वायर, तो चार का स्क्वायर आपका हो जाता है सोलह, और सोलह जोड़ आपका हो गया छत्तीस, सोलह और छत्तीस आपके होते हैं बावन बटा दो करिएगा तो नंबर आपको मिलेगा छब्बीस, तो यहाँ नंबर आपका दिया हुआ है छब्बीस। सेम पैटर्न को आगे फॉलो करिए तो दो का स्क्वायर जोड़ आप करेंगे छः का स्क्वायर, तो दो का स्क्वायर आपका कितना हो जाएगा चार, और छः का स्क्वायर हो गया आपका छत्तीस, चार और छत्तीस हो गए चालीस, भागा दो करेंगे तो नंबर आपको प्राप्त होगा बीस, अर्थात यहाँ नंबर आपका हो जाएगा बीस। तो राइट आंसर आपका चला जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो तेईस का जो आंसर होगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो जितने भी साथी अभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, क्वेश्चन जैसे ही आपके सामने स्क्रीन पे आता है तो आप लोग भी अपना अपना आंसर करते रहिए, इससे आपका अपना कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता रहेगा। तो सभी आप लोग भी अपना अपना आंसर यहाँ कमेंट सेक्शन में करते रहिए। इसके बाद चले आइए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं। तो यहाँ पे छत्तीस नंबर, तो यहाँ पर देखिए क्रोध और भावना में क्या है, तो क्रोध जो है एक प्रकार का भावना है, तो उसी प्रकार यहाँ अनार जो है वो आपका फल होगा। तो राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो छत्तीस का आंसर दीजिएगा ऑप्शन ए। ये आपका वर्ड एनालॉजी का क्वेश्चन है, पहले दो शब्दों के बीच जैसा संबंध होगा वही संबंध आपको ढूंढना है। तो क्रोध जिस प्रकार से एक भावना है उसी प्रकार अनार जो है वह एक प्रकार का क्या है, फल है। तो आंसर यहाँ दीजिएगा ऑप्शन नंबर ए। छत्तीस का आंसर चला जाएगा ऑप्शन ए। छत्तीस के बाद आइए क्वेश्चन नंबर सैंतीस देखिएगा। बोला सत्रह अप्रैल दो हज़ार चौदह को सप्ताह का कौन सा दिन, तो यहाँ आराम से आप निकाल लेंगे। तो तारीख लिखेंगे सत्रह, माह अप्रैल का कोड जो होता है वो आपका हो जाता है छः, उसके बाद दो हज़ार का कोड होता है छः, वर्ष हो गए चौदह और इन चौदह वर्षों में लीप ईयर की संख्या हो जाएगा तीन। सभी को सात से भाग देते हुए जोड़ दीजिए, सात से भाग देंगे तो यहाँ शेष तीन हो जाएगा, सात से भाग देंगे ये पूरे कट जाएगा, तीन छः हो गया नौ, सात गया दो बचा, दो छः आठ, सात गया एक बचा, एक और तीन आपका हो गया चार। और सप्ताह का जो चौथा दिन होता है वो आपका हो जाता है गुरुवार। तो यहाँ पे राइट आंसर आपका हो जाएगा गुरुवार, ऑप्शन नंबर सी। तो सैंतीस का जो आंसर दीजिएगा वो आप लोगों का हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। सैंतीस के बाद आइए देखते हैं आगे आपका कौन सा क्वेश्चन दिया गया है। सैंतीस के बाद क्वेश्चन नंबर अड़तीस पे भी हम लोग नजर डाल सकते हैं। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर सैंतीस, सैंतीस पे आप लोग नजर डालिए। सैंतीस के बाद देखिएगा आगे आप लोगों का सवाल है क्वेश्चन नंबर अड़तीस। अड़तीस नंबर को देखने का काम करना है और इसे समझने का प्रयास करना है हम लोगों को। चलिए आगे बढ़ते हैं और अड़तीस नंबर क्वेश्चन को देखिएगा। तो यहाँ पर बोला गया कि किन दो संख्याओं का स्थान परस्पर बदल दिया जाए कि समीकरण सही हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अगर समीकरण को देखा जाए तो यदि हम छत्तीस और चौदह को आपस में बदलते हैं तो छत्तीस और चौदह को बदलेंगे तो नया हमारा कौन सा होगा नंबर, तो छत्तीस के जगह पर यहाँ चौदह हो जाएगा, चौदह गुने इक्यासी भागा आपका हो जाएगा नौ, माइनस हो गया अट्ठासी भागा चार और फिर आपका होगा प्लस छत्तीस और फिर आगे आपका होगा बाईस, बाईस प्लस सात। अब देखिए क्या ये एक सौ उनहत्तर आ रहा है, तो यहाँ देखिए चौदह गुने इक्यासी को नौ से भाग देंगे तो नौ हो जाएगा, माइनस अट्ठासी भागा चार है तो यहाँ पर आपका हो जाएगा बाईस प्लस आपके हो जाएंगे छत्तीस प्लस आपके कितने हो जाएंगे छत्तीस, यहाँ जोड़ का सिंबल है छत्तीस, और फिर यहाँ जोड़ आपका हो जाएगा कितना बाईस सात हो गया आपका उनतीस। तो चौदह गुने नौ यहाँ पर दिया गया, इसको नौ से गुना करेंगे तो नौ चौका हो गया छत्तीस का चार शेष तीन, और नौ तीन आपका हो जाएगा बारह, एक सौ छब्बीस, नौ तीन बारह हो गया एक सौ छब्बीस, एक सौ छब्बीस माइनस बाईस प्लस हो गए आपके छत्तीस प्लस उनतीस। यहाँ पर सभी को जोड़ लीजिए पहले, तो छः छः बारह, बारह नौ आपका हो गया इक्कीस का एक, छः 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 बारह बारह नौ इक्कीस का एक शेष दो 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 चार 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 तीन सात सात दो आपका हो गया नौ और इधर आपका हो गया एक, एक सौ इक्यानवे माइनस इधर पर आपका हो जाएगा बाईस, तो इधर शेष हो गया ग्यारह में से दो जाएगा तो नौ और आठ में से दो गया तो छः, एक का एक, एक सौ उनहत्तर। यहाँ भी नंबर आपका दिया गया एक सौ उनहत्तर, अर्थात नंबर छत्तीस और चौदह को जब आप आपस में बदलेंगे तो ये समीकरण आपका क्या होगा, संतुलित हो जाएगा। तो जितने भी अपने साथी अभी जुड़े हुए हैं सभी एक बार अपने अपने, सोनू जी लिख रहे हैं कि टेलीग्राम का नाम क्या है। टेलीग्राम का नाम बाबू platform by Naveen Kumar Singh, उस पर जाइए, वहाँ पे सारी जानकारी आपको लिख मिल जाएगा। हम अपना रिजल्ट नहीं देख पा रहे हैं। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए, platform by Naveen Kumar Singh हमारा चैनल है, उस पर आपको ये सारी जानकारी वहाँ पे मिल जाएगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अड़तीस के बाद क्वेश्चन नंबर उनचालीस को हम लोग देखने का काम करते हैं। उनचालीस में पूछा गया कि नीचे चार वर्ण समूह दिए गए जिसमें तीन एक समान है, एक अलग है, जो अलग होगा वही आपका आंसर होगा। तो यहाँ पर देखिए अलग क्या है, तो यहाँ पर पंद्रह ओ पी लगातार है, पंद्रह एक सोलह और सोलह दो फिर हो गया अट्ठारह, अट्ठारह दो बीस, यानी यहाँ पर एक जोड़ा गया है, इसमें यहाँ पे दो जोड़े गए हैं और यहाँ भी आपका दो जोड़ा गया है, लेफ्ट से राइट, यहाँ है आपका राइट से लेफ्ट। अगर इसी प्रकार यहाँ देखें तो देखिए नौ एक दस ये लगातार लेटर है, एक जोड़ा गया। फिर देखिए दस और दो यहाँ पर हो गए आपके बारह, दो जोड़ा गया। अब फिर यहाँ बारह दो आपका हो गया चौदह, उल्टे क्रम में। अगर उसी प्रकार यहाँ देखा जाए तो एक और एक यहाँ पर दो आपका लगातार है, और उसके बाद देखिए दो और दो चार, यहाँ दो का अंतर है। अब फिर चार और दो हो गए छः, ये भी समान है। लेकिन यहाँ जैसे ही हम देखते हैं तो देखिए बी डी, यहाँ पर एक लेटर आपका सी नहीं है, जबकि लास्ट के दोनों लेटर बाकी सभी में लगातार क्रम में है, और इसलिए यहाँ पे आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो क्वेश्चन नंबर उनचालीस का जो आंसर है वो आप दीजिएगा ऑप्शन नंबर डी। उनचालीस के बाद आइए क्वेश्चन नंबर चालीस देखते हैं। तो चालीस ये मिसिंग नंबर का क्वेश्चन है और यहाँ पे पैटर्न क्या कहता है उसको समझिए। यदि आप चौदह में से माइनस बारह करेंगे तो नंबर आपको प्राप्त होगा दो, और अट्ठारह में से यदि माइनस यदि अट्ठारह में से आप माइनस चौदह करेंगे तो यहाँ पर नंबर आपका होगा चार। तो ये कितना गुना है, ये आपका दो गुना है। इसी प्रकार आगे जब हम देखते हैं तो ये आपका दो गुना है बाबू, ये हो गया दो गुना, क्लियर है। आगे देखिए यहाँ अगर उसी पैटर्न को तो इक्कीस में से यदि सोलह जाए, इक्कीस में से यदि आपका सोलह गया तो नंबर आपका हो गया पाँच, और सोलह में से छः जाएगा तो नंबर आपका हो जाएगा दस। ये भी आपका कितने गुना है, दो गुना है। तो सेम पैटर्न को यदि हम फॉलो करूँ तो करें तो देखिए सत्रह माइनस तेरह बराबर आपका हो गया चार, और ये गुने दो अगर होगा तो यहाँ नंबर हमें चाहिए कितना, आठ चाहिए। तो नंबर यहाँ पर दिया हुआ है तेरह, अगर तेरह में से हम माइनस पाँच करते हैं तो ये नंबर हमारा आ जाता है आठ, अर्थात यहाँ जो नंबर होना चाहिए वो आपका पाँच होना चाहिए। राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो चालीस का जो आंसर दीजिएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चालीस के बाद आइए अगले क्वेश्चन को हम लोग देखने का काम करते हैं कि आगे हमारा कौन सा क्वेश्चन हमसे पूछा गया। क्वेश्चन नंबर चालीस के बाद इकतालीस देखिए, ये ब्लड रिलेशन का आपका सवाल है। तो यहाँ पे जैसे बोला गया M at the rate R, तो देखिए एट the rate का मतलब है बी की माँ ए है, अर्थात ए यहाँ बी की माँ है, तो यहाँ पहला व्यक्ति दूसरे की माँ, तो आर की माँ यहाँ पर एम हो जाएगी। तो फिगर बनाएंगे, एम जो है वह आर की माँ है, एम किसकी माँ है बाबू, आर की माँ है। फिर बोला गया आर परसेंट के, अब देखिए परसेंट का मतलब है बी की बहन ए है, मतलब ए जो है वो बी की बहन, तो यहाँ आर जो है वो के की बहन होगी, तो यहाँ आर जो है वो के की बहन हो गई। बहन का जो पीढ़ी है वो समान पीढ़ी है, इसलिए एक ही लाइन में रखना है। फिर बोला गया के हेस जी, हेस का मतलब यहाँ पर दिया गया बी का बेटा ए है, मतलब के यहाँ जी का बेटा है। अगर के जी का बेटा है तो जाहिर सी बात है जी और एम ये दोनों विवाहित जोड़े हो जाएंगे, और ये अगर पत्नी है तो ये निश्चित रूप से पति हो जाएगा। अब आगे बोल रहा है फिर जी हेस एन, हेस का मतलब दिया गया बी का बेटा ए है, अर्थात एन का बेटा जी हो जाएगा, तो यहाँ पर जी जो है वो एन का बेटा हो गया। फिर आगे बोल रहा है एन एंड टी, एंड का मतलब दिया गया बी की पत्नी ए है, अर्थात यहाँ टी की पत्नी एन होगी। अगर टी की पत्नी एन होगी तो टी यहाँ निश्चित रूप से क्या हो जाएगा, पति हो जाएगा। तब आपसे सवाल में क्या पूछा गया उसका ध्यान दीजिए। पूछा गया तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, जो सत्य होगा उसको आंसर नहीं करना है, जो नहीं होगा उसको आंसर करने की जरूरत है। आइए देखिएगा यहाँ ऑप्शन ए क्या कहता है। ऑप्शन ए कहता है एन के की दादी है, तो यहाँ देखिए के के पिता, पिता की माता दादी, ये तो सही है आपका, इसलिए इसको आंसर नहीं करिएगा। बोला आर जी की बेटी है, आर जो है वह जी की बेटी है, ये भी सही है, तो इसको भी आंसर नहीं। बोला एम के की माँ है, अब देखिए एम जो है वह के की माँ है, ये भी सही है, तो इसको भी आंसर नहीं। टी एम का दादा है, टी जो है वह एम का दादा नहीं बल्कि टी जो है एम का ससुर है। देखिए एम का पति या पति के पिता, पति के पिता को रिश्ते में ससुर कहते हैं, जबकि यहाँ दादा बोला गया और ये गलत है, और इसलिए आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो इकतालीस का जो आंसर दीजिएगा वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। इकतालीस के बाद आइए अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौवालीस को हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पर पूछा गया कि उन बॉक्सों का चयन करें जो दी गई सीट को लाइनों पर मोड़कर बनाया जा सकता। तो यहाँ पर सीधा देखिए छः का जो अपोजिट है वो आपका एक, अल्टरनेट बॉक्स यहाँ अपोजिट होता है, छः का अपोजिट एक हो गया तो तीन का अपोजिट पाँच हो जाएगा और दो का अपोजिट आपका चार हो जाएगा। दो का अपोजिट कितने हो गए, चार। अब देखिए इसमें से कौन बन सकता, तो छः के अपोजिट एक हो सकता है। हमेशा ध्यान रखिए डाइस में होता क्या है कि एक सतह के एक सतह के चार पड़ोसी सतह और उसके एक विपरीत सतह होते हैं, और पड़ोसी सतह कभी भी विपरीत नहीं होता और विपरीत सतह कभी भी पड़ोसी नहीं होता है। तो यहाँ पर जो विपरीत है वह अगर पड़ोसी हो गया तो वो डाइस नहीं बनाया जा सकता। तो छः एक विपरीत है, यहाँ छः एक पड़ोसी नहीं, चार के अपोजिट दो, यहाँ दो नहीं है, तीन के अपोजिट पाँच, पाँच नहीं, ये आपका बनाया जा सकता। अब यहाँ देखिए दो चार यहाँ विपरीत है जबकि दो चार यहाँ पड़ोसी है, तो विपरीत कभी भी पड़ोसी नहीं होता, बी नंबर नहीं बनेगा। यहाँ अगर हम देखें तो तीन दो और एक दिया गया, तो तीन के अपोजिट में पाँच हो सकता है, दो के अपोजिट चार भी हो सकता है, एक के अपोजिट छः भी हो सकता है, ये आपका बनाया जा सकता है। लेकिन जैसे ही आप देख रहे हैं यहाँ तीन और पाँच यहाँ अपोजिट है, तीन पाँच यहाँ विपरीत है, यहाँ पड़ोसी है, तो ये डाइस आपका नहीं बनेगा। तो आंसर जाएगा केवल ए और सी आपका सही होगा। तो राइट आंसर दीजिएगा ऑप्शन नंबर सी, केवल ए और सी। तो बयालीस का आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बयालीस के बाद आइए आगे देखते हैं और अगले क्वेश्चन को हम लोग देखने का काम करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कौन सा है उस पर आप लोग नजर डालेंगे। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस। तैंतालीस में पूछा कि दी गई आकृति में त्रिभुजों की संख्या क्या है। तो हमेशा एक चीज बाबू ध्यान रखिए, जब एक त्रिभुज के अंदर इस रूप से वर्टिकल लाइन दिया गया हो तो इसके अंदर बनने वाले भाग को नंबरिंग करिए और फिर इन दोनों को जोड़कर उसका कुल संख्या निकाल लीजिए। तो एक और दो हो गया तीन, मतलब इस वाले त्रिभुज में त्रिभुजों की कुल संख्या आपके तीन हो जाएंगे। तो अगर आप इस फिगर को थोड़ा ढंग से देखें तो देखिए ये वाला फिगर आपका सेम वही फिगर है, तो एक दो दोनों मिलाकर तीन यहाँ, फिर वही सेम फिगर आपका यहाँ है तो तीन यहाँ, तीन और तीन छः। अब फिर यहाँ पे भी तीन त्रिभुज बनेंगे तो छः और तीन आपका हो गया नौ, नौ त्रिभुज तो आपका ये हो गया। उसके बाद उसके नीचे अगर आप ध्यान से देखिए तो यहाँ भी आपका वही फिगर बनता हुआ दिख रहा है, तो ये हो गया एक, ये दो और दोनों तीन त्रिभुज होगा तो तीन त्रिभुज आपका ये हो गया। इसके अलावे यदि देखा जाए तो तीन त्रिभुज आपका यहाँ पर भी बन रहा है, ये बीच से लाइन गया एक दो और दोनों को जोड़ देंगे तो ये हो गया तीन, तो तीन त्रिभुज और हो गए। तो यहाँ टोटल आपका कितना हो गया इसको आप में, अच्छा इसके अलावे भी और त्रिभुज है, कहाँ है उसको ध्यान दीजिए। अगर इनको हम आपस में जोड़ते हैं तो देखिए एक त्रिभुज तो आपका ये हो जाएगा और इसके अपोजिट दूसरा त्रिभुज आपका ये वाला हो गया, तो दो और त्रिभुज हो गए। सभी को जोड़ेंगे नौ तीन बारह तीन पंद्रह दो सत्रह, अर्थात त्रिभुजों की कुल संख्या आपके सत्रह होंगे। राइट आंसर दीजिएगा ऑप्शन नंबर डी।
तो संतोष कुमार आंसर दिए हैं ऑप्शन नंबर ये पंद्रह, जो कि गलत आंसर है, ये आपका आंसर जो है गलत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सहवाज जी देख रहे हैं सेट एक का नहीं होगा क्या? सेट एक का बाबू डिस्कशन नहीं हुआ, सेट टू से डिस्कशन आपका शुरू हुआ है और ये set Saturday Sunday platform by Naveen Kumar Singh तीनों सेंटर पे, यानी कि भिखना पहाड़ी, बाजार समिति और किसान कोल्ड स्टोरेज मुसल्लापुर हाट, तीनों ब्रांच पे अपने टाइम पे चलते हैं। टेस्ट का फी क्या है? तो टेस्ट का फी एस कुमार जानने के लिए आप जो है ऑफिस पर इंक्वायरी लीजिए, डिस्कस नहीं की जाती है। नंबर दिया गया, अगर आप पटना में हैं तो पटना ऑफिस पे आप तीनों ब्रांच में कहीं जाकर इसकी जानकारी ले सकते हैं। एनटीपीसी का टेस्ट आपका स्टार्ट कल से हो चुका है। जो भी स्टूडेंट फॉर्म भर भर चुके हैं या फॉर्म भरने वाले हैं वो सभी अपनी तैयारी में लग जाइए और लगातार टेस्ट देते रहिए। इससे आपका प्रैक्टिस होगा, टाइम मैनेजमेंट आप लोग सीखिएगा जो कि सबसे ज़्यादा जरूरी है, और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को आप लोग टच करने करना सीखिएगा। आइए तैंतालीस के बाद क्वेश्चन नंबर चौवालीस देखते हैं। तो चौवालीस में यहाँ पर बोला गया कि जो संबंध, चौवालीस में बोला नीचे चार संख्याओं को जिनमें से तीन समान है, तीन समान है एक अलग है, उसको चुनना है। तो यहाँ देखिए हुआ क्या है कि यदि हम सत्ताईस गुने सत्ताईस गुने सात जोड़ आठ करते हैं तो यहाँ पे नंबर हमें कितना प्राप्त होता है, तो सात सत्ते उनचास का नौ, शेष बचा चार, और सात दूनी चौदह, चार एक सौ नवासी। अब एक सौ नवासी माइनस आठ, सॉरी यहाँ पे सात से गुना और माइनस आठ यदि आप करते हैं तो देखिए एक सौ नवासी और माइनस आठ कर देते हैं तो ये नंबर हमारा हो जाता है एक सौ इक्यासी। नंबर कितना, एक सौ इक्यासी। उसी प्रकार अगर देखा जाए सी वाले को, तो हम अगर बाबू पच्चीस गुने सात और माइनस आठ करते हैं तो ये नंबर हमें प्राप्त होता है कि नहीं, तो पच्चीस सते हो जाता है एक सौ पचहत्तर, अब माइनस आठ यदि आप करेंगे तो नंबर आपका होगा एक सौ सड़सठ, जो कि यहाँ भी नंबर दिया हुआ है एक सौ सड़सठ। उसी प्रकार इक्कीस गुने सात अब माइनस यदि आठ करते हैं तो देखिए सात एकम सात और सात दूनी चौदह, एक सौ सैंतालीस माइनस आठ बराबर आपका हो जाता है एक सौ उनचालीस। लेकिन यदि आप ऑप्शन ए को नजर करें तो यहाँ देखिए दिया हुआ है पंद्रह, पंद्रह गुने सात, पंद्रह गुने सात माइनस आठ करते हैं तो पंद्रह गुने सात आपका कितना हो जाता है, तो सात पचे पंद्रह का पाँच, सात पचे पैंतीस का पाँच शेष तीन, और सात और तीन हो गया दस, एक सौ पाँच माइनस आठ यदि करेंगे तो नंबर हमारा होगा संतानवे, जो कि यहाँ पे नंबर आपका दिया हुआ है एक सौ संतानवे। तो यहाँ पे अंतर यही है, बाकी सभी में सेम नंबर मिल रहा है गुना सात माइनस आठ करने पर, जबकि यहाँ पे आपको संतानवे प्राप्त हो रहा है, इसलिए बाकी बी सी और डी आपके समान है, जबकि ए जो है ये आपका असमान है, और इसी आधार पे आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
Sonu B O B first test का डिस्कशन करा दीजिए टाइम निकाल के, ठीक है, इसके लिए बात किया जाएगा, अगर होगा तो करवा दिया जाएगा। टेस्ट जो है एस कुमार जी, ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड में चलते हैं। अगर आप पटना में हैं तो ऑफलाइन तीनों सेंटर में कहीं भी दे सकते हैं, और यदि आप पटना में नहीं हैं, पटना से बाहर हैं, तो आप प्ले स्टोर में जाकर प्लेटफॉर्म ऑनलाइन टेस्ट एप्लीकेशन है, प्लेटफॉर्म ऑनलाइन टेस्ट एप्लीकेशन को आप लोग डाउनलोड कीजिए और उसको अपने मोबाइल में इंस्टॉल करने के बाद उसको रजिस्टर कीजिए और फिर ये सेट जो है आप वहाँ परचेज करके उसको आराम से दे सकते हैं। अब आइए क्वेश्चन नंबर चौवालीस के बाद क्वेश्चन नंबर पैंतालीस को हम लोग आगे देखने का काम करते हैं। तो यहाँ सवाल में साठ पैंतालीस ने ये साठ नंबर है, जिसमें बोल रहा है कि उस चित्र का चयन कीजिए जो नीचे दिए गए दो तिरकों के समान पैटर्न का पालन करता है। चलिए देखिए यहाँ पैटर्न क्या है, तो यहाँ दो पाँच, यहाँ पाँच का अंतर है, यहाँ छः पाँच ग्यारह, पाँच का अंतर है, यहाँ दस पाँच पंद्रह, यहाँ भी पाँच का अंतर, लेकिन सात यहाँ है, सात यहाँ है, छः है, यहाँ दो और ये छः, यानी कि यहाँ चार जोड़ा गया और छः चार दस, यहाँ चार का अंतर जा रहा है। अब इसी प्रकार अगर यहाँ भी देखें तो चौदह, ये है चौदह और ये उन्नीस, यहाँ पाँच का अंतर, यहाँ भी पाँच का अंतर, यहाँ भी पाँच का अंतर, चौदह पाँच उन्नीस, अठारह पाँच तेईस, अब बाईस पाँच सत्ताईस, और यहाँ चौदह चार अट्ठारह, अट्ठारह चार बाईस, चार चार का अंतर है। अगर ऐसा ऑप्शन देखें तो देखिए उन्नीस चार तेईस, यहाँ चार का अंतर, ये आंसर जाएगा नहीं, पाँच का अंतर होना चाहिए। ये हो गया बीस पाँच पच्चीस, और यहाँ हो गया चौबीस चार अट्ठाईस, यहाँ चार का अंतर है, जो कि सभी में पाँच पाँच का होना चाहिए, तो ये दोनों तो आंसर होगा नहीं। अब यहाँ अगर हम देखें तो चार पाँच नौ, आठ पाँच तेरह, बारह पाँच सत्रह, तीनों में पाँच पाँच का अंतर है। अब पहले से दूसरे में चार चार का अंतर होना चाहिए, तो चार चार आठ, आठ चार बारह, यहाँ सभी में चार चार का अंतर है। तो इस प्रकार जो है इस पैटर्न को फॉलो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी कर रहा है, तो राइट आंसर दीजिएगा ऑप्शन नंबर बी। तो क्वेश्चन नंबर साठ का जो आंसर है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा कौन सा है। साठ के बाद क्वेश्चन नंबर इकसठ देखिएगा। तो इकसठ नंबर में यहाँ पर बोला गया कि शब्द में प्रत्येक स्वर को अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में उसके बाद आने वाले अक्षरों से बदल दिया जाता है और प्रत्येक व्यंजन यानी कॉन्सोनेंट को अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में उसके पहले आने वाले अक्षर से बदल दिया जाता है। तो देखिए यहाँ जो लेटर आपको दिया गया, लेटर है एस यू, उसके बाद है बाबू आर, फिर है आपका पी, फिर है आर, उसके बाद है आई, फिर है आपका एस, उसके बाद आई, और फिर है आपका एन और फिर है जी। अब देखिए यहाँ सवाल में क्या है कि बोला गया कॉन्सोनेंट को उसके पहले, अगर उसके पहले वाले से जोड़ेंगे बदलेंगे तो एस से पहले का लेटर, यहाँ देखिए एस कॉन्सोनेंट है, you vowel है, R consonant, P consonant, R consonant, I vowel, S consonant, I vowel, N consonant, G consonant. अगर हम कॉन्सोनेंट को पहले वाले से बदलेंगे तो एस का जगह आर होगा, अब वॉवेल के बाद वाले तो यू के जगह भी हो जाएगा, आर के पहले यहाँ क्यू होगा, पी से पहले यहाँ ओ होगा, आर से पहले यहाँ पे क्यू हो जाएगा, आई के बाद लेटर यहाँ पे जे हो जाएगा, एस से पहले लेटर आर हो जाएगा, आई के बाद लेटर यहाँ जे होगा, एन से पहले लेटर यहाँ एम होगा और जी से पहले लेटर यहाँ पर एफ हो जाएगा। अब इस बदलाव के बाद बोला गया इस प्रकार बने समूह में निम्न में से कितने अक्षर दो बार आएंगे, तो दो बार आने वाला अक्षर एक तो आपका आर है जो दो बार आया है, दूसरा लेटर आपका यहाँ पर क्यू है जो दो बार आया है, और तीसरा लेटर यहाँ पर जे है जो दो बार आया है। यानी तीन ऐसे लेटर हैं जो दो बार यहाँ पर आए हैं। तो इस प्रकार आपका इकसठ का जो आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ पे राइट आंसर जो है आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। आइए अगले क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। इकसठ के बाद क्वेश्चन नंबर बासठ पर आप लोग नजर डालेंगे। देखिए बासठ में क्या बोला, बोला गया लाल, हरा, पीला, गुलाबी, नीला और नारंगी रंग के छह डिब्बे एक के ऊपर एक करके लंबवत पैटर्न में रखे गए। छह डिब्बे हैं, चलिए ध्यान दीजिएगा, ये हो गया छह डिब्बा, तो एक दो तीन चार पाँच और छः एक के ऊपर करके रखा गया। अब सवाल में आगे बोला गया लाल डिब्बा नीचे से किसी विषम संख्या वाले स्थान पर है। अगर लाल विषम पर होगा तो देखिए इसका नंबरिंग एक दो, ये तीन चार पाँच और छः। अगर लाल विषम पर है मतलब वो सम पे नहीं होगा, यानी लाल को ना तो आप यहाँ रख सकते हैं, लाल ना तो यहाँ रहेगा और लाल ना तो यहाँ रहेगा, बाकी वो एक तीन पाँच कहीं भी रह सकता है। आगे बोला लेकिन यह पांचवें स्थान पर नहीं है, अगर पांचवें पे नहीं है तो लाल का स्थान ये भी नहीं होगा, तो एक या तीन पर होगा। अब बोला लाल डिब्बे को पीले डिब्बे के ठीक ऊपर रखा गया, अगर लाल को पीला के ऊपर रखा जाएगा तो देखिए उस स्थिति में क्या हो सकता है। अगर लाल डिब्बे को हम पीला डिब्बा के ऊपर रखेंगे तो एक स्थिति ये हमारा बनेगा, तो एक और दो में तो हम रख नहीं पाएंगे क्योंकि लाल को दो नंबर पे नहीं रहना, तो उस स्थिति में और पांच पे लाल जाएगा नहीं, तो लाल को हम जब भी रखेंगे ये तीन नंबर वाले पे रखेंगे और ये लाल पीला के ऊपर है तो यहाँ पर आपका पीला रंग हो जाएगा। अब आगे कहता है पीला डिब्बे और नारंगी डिब्बे के बीच केवल दो डिब्बे रखे गए। पीला और नारंगी के बीच अगर दो होगा तो नारंगी नीचे तो जाएगा नहीं, चूंकि पीला के नीचे तब एक ही होगा, तो इसके ऊपर दो डब्बा के बाद नारंगी होना चाहिए। तो एक डब्बा ये, दूसरा ये, ये वाला जो है आपका कौन सा रंग का होगा, ये हो जाएगा नारंगी रंग का डब्बा। अब देखिए आगे फिर आपसे क्या लाइन बोला गया, आगे बोला कि नीले डिब्बे और गुलाबी डिब्बे के बीच केवल दो डिब्बे रखे गए। नीले और गुलाबी के बीच में अगर दो डब्बा होगा तो ये वाला जो स्थान है आपका नीले डब्बा का हो गया, और उसके बाद बोला गया कि गुलाबी, तो ये वाला स्थान आपका गुलाबी का होगा। तो नीला और गुलाबी के बीच में ये दो डब्बे हो गए, दो डब्बे हो गए। अब आगे बोला गया और नीले डिब्बे और हरे डिब्बे के बीच केवल एक है, तो नीला और हरा के बीच एक होगा, तो ये वाला स्थान आपका हरा का हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा। तो सवाल में बोला गया कि ऊपर से तीसरे स्थान पर कौन सा रंग का डिब्बा है, ऊपर से पहला, दूसरा, तीसरा, तीसरे स्थान पे नीला। आंसर दीजिएगा ऑप्शन नंबर डी। तो बासठ का जो आंसर होगा बाबू वो आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। तो Sonu B O B answer D दिए हैं, बिल्कुल सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले सवाल को देखते हैं। बासठ के बाद आइए क्वेश्चन नंबर तिरसठ पर आप लोग नजर डालेंगे। तो यहाँ देखिए बाबू, जो भी स्टूडेंट रेलवे एनटीपीसी का टेस्ट दे रहे हैं या जो भी अभी हमारे वीडियो को देख रहे हैं, वो सभी एक चीज ध्यान रखिएगा कि रेलवे एनटीपीसी के लिए एक बैच आप लोगों के लाया गया। ये तो सेट प्रैक्टिस चल रहा है, इसके साथ साथ आप लोगों के लिए एक बैच भी लाए गए हैं और वह बैच जो है आपका तेईस सितंबर से आपका स्टार्ट हो रहा है। वो बैच जो स्टार्ट हो रहा है वो स्टार्ट हो रहा है आपके तेईस सितंबर दो हज़ार चौबीस से, और इसका टाइम रखा गया है शाम में तीन से पाँच बजे के बीच, यानी तीन से ले तीन से सात, सॉरी पाँच नहीं, तीन से सात बजे के बीच इस बैच का टाइम है। और ये आपका तेईस सितंबर से स्टार्ट हो रहा है, जो कि एनटीपीसी में जितने भी सब्जेक्ट हैं वो सारे सब्जेक्ट एनटीपीसी और ग्रुप डी, ये दोनों के लिए ये बैच आपका उपलब्ध है। और इसमें जितने भी सब्जेक्ट हैं वो सारे सब्जेक्ट के एक्सपर्ट टीचर आपके द्वारा आप लोगों को ये कोर्स कराया जाएगा, जिसमें ये सारे टीचर हमारे माननीय टीचर सारे मौजूद हैं। कश्यप सर हो गए, सुजय सर हैं, मधु मैम हैं, बाकी विभूति सर, सौरभ सर हो गए, मैं खुद आपको इसमें REASONING पढ़ाऊंगा। और ये सारे बैच जो है नवीन सर के मार्गदर्शन में आप लोगों को ये बैच उपलब्ध कराई जा रही है। तो जो भी स्टूडेंट अभी भी सेट प्रैक्टिस जब आप दे रहे हैं और जो अगर आपको चैप्टर में कहीं दिक्कतें आ रही है तो आप इस बैच को अगर परचेज करना चाहते हैं तो ये बैच आपको ऑनलाइन मोड में केवल और केवल चार सौ निन्यानवे रुपये में उपलब्ध है, मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में आपका उपलब्ध है। इससे ज़्यादा का तो आप दस दिन में सब्जियां खरीद कर खाते होंगे और पढ़ाई पर चार सौ निन्यानवे रुपये खर्च करना कोई बड़ी बात नहीं है। आप चार सौ निन्यानवे रुपये आराम से खर्च कर सकते हैं और जहां भी आप पूरे भारत में कहीं भी हो अगर आपको पढ़ाई में कोई बाधा आ रही है, आप पटना नहीं आ पा रहे हैं, तो आपके लिए ये सुनहरा मौका है। आप प्ले स्टोर में जाइए और platform by Naveen Kumar Singh application को डाउनलोड कीजिए और उसको आप लोग रजिस्ट्रेशन करके ये बैच जो वहाँ उपलब्ध कराया गया है, बैच का नाम है आपका N T P C C B T one group D का, इस बैच को आप मात्र चार सौ निन्यानवे रुपये में परचेज कर सकते हैं। और ये बैच अगर आप ऑफलाइन मोड में करना चाहते हैं तो ये बैच आपका बाजार समिति पटना में, ध्यान रखिए फिर से सुन लीजिए, ये बैच यदि आप ऑफलाइन मोड में करना चाहते हैं तो ये बैच आपका बाजार समिति Patna platform by Naveen Kumar Singh centre पे ये ऑफलाइन मोड में स्टार्ट हो रहे हैं। और इस बैच का स्टार्टिंग डेट है तेईस सितंबर और टाइम है आपका तीन से सात। तो आप लोग इंक्वायरी लेकर जल्द से जल्द अपनी सीट को सुनिश्चित कर ले, अपना एडमिशन लेकर, ताकि तेईस सितंबर के बाद आपके सारे क्लास अपने नियत समय पे चलते रहेंगे, कहीं से आपको कोई समस्या आने वाली नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारा कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर देखिएगा तिरसठ। अब तिरसठ नंबर सवाल में आपसे बोला क्या गया बाबू, तो बोला ये गया कि ये जो सीरीज आपको दिया गया इनमें बोल रहा इनमें से कौन सा दी गई श्रृंखला के बाईं सिरे से अठारहवें अक्षर प्रतीक के बाईं ओर बारहवां अक्षर होगा। तो चार पॉइंट मैं लिखा रहा हूं, उसको नोट कर लीजिए। हमेशा ध्यान रखिए कि लेफ्ट से चलने पर जितनी बार भी लेफ्ट बोला जाएगा आप उतनी बार माइनस करेंगे। दूसरा पॉइंट याद रखिए कि लेफ्ट से चलने पर जितनी बार भी राइट बोला जाएगा उतने बार प्लस करेंगे, और राइट से चलने पर जितनी बार भी राइट बोला जाएगा उतनी बार आप माइनस करेंगे, और राइट से चलने पर राइट से चलने पर जितनी बार भी लेफ्ट बोला जाएगा उतने बार आप प्लस करेंगे। अब सवाल में यहाँ बोला गया बाईं सिरे से अट्ठारहवां, और है बाईं, बोला गया अट्ठारहवां के बाईं और बारहवां। तो देखिए लेफ्ट से लेफ्ट आया तो क्या करना है, माइनस बारहवां बोला, अट्ठारह में से बारह जाएगा तो आपका छः हो जाएगा। तो देखिए छठा एलिमेंट कौन सा है, एक दो तीन चार पाँच छः, छठा एलिमेंट आपका डॉलर हो गया। आंसर दीजिएगा डॉलर, ऑप्शन नंबर बी। तो तिरसठ का आंसर आपका हो जाएगा बाबू ऑप्शन नंबर बी। तिरसठ के बाद आइए क्वेश्चन नंबर अगला देखते हैं, चौसठ नंबर हमारा क्या है। तो चौसठ चौसठ नंबर कहता है कि सुमित बिंदु एफ से शुरू करता है और पूरब की ओर पांच किलोमीटर ड्राइव करता है। अब सवाल में बोला गया सुमित जो है वो पूरब दिशा में पूरब दिशा में पांच किलोमीटर चलता है। फिर बोला गया फिर वह बाएं मुड़ता। अब पूरब में चेहरा बाएं मुड़ेगा तो नॉर्थ डायरेक्शन, बोला गया दस किलोमीटर चलता है, ये हो गया दस। अब नॉर्थ में चेहरा है, फिर बाएं मुड़ा तो चेहरा वेस्ट हो जाएगा और ये आठ किलोमीटर चलता है। वह फिर बाएं वेस्ट से बाएं मुड़ेगा साउथ जाएगा और चेहरा बोला गया तीन किलोमीटर चलता है। फिर बोला अंत में वह बाएं साउथ में है, अगर बाएं मुड़ेगा तो ईस्ट हो जाएगा और ये तीन किलोमीटर चलता है और जी पर रुक जाता है।
अब देखिए ये चलना शुरुआत किया था ई से, हमेशा ध्यान रखिए सेम डायरेक्शन को काटेंगे, अपोजिट सेम डायरेक्शन को जोड़ेंगे और अपोजिट डायरेक्शन को काटेंगे। तो यहाँ ईस्ट और ईस्ट है तो ये ईस्ट को यहाँ से हटाकर ईस्ट तीन किलोमीटर है तो यहाँ तीन आप कर दीजिए, तो पाँच तीन हो गया आठ, ये ईस्ट आठ हो गया, वेस्ट आठ हो गया, दोनों अपोजिट डायरेक्शन है तो ये दोनों आपका कट जाएगा। नॉर्थ और साउथ अपोजिट डायरेक्शन है, अगर नॉर्थ है आपका दस किलोमीटर, साउथ है तीन किलोमीटर, तो इसमें से तीन घटा देंगे तो आपका हो जाएगा नॉर्थ डायरेक्शन, नॉर्थ डायरेक्शन में कितना, तो ये हो जाएगा आपका सात किलोमीटर और ये पॉइंट आपका रहेगा जी। चलना शुरुआत किया था एफ से, यानी कि यहां से। अब सवाल में आपसे पूछा कि जी से एफ तक पहुंचने के लिए, तो जी से एफ तक पहुंचने के लिए उसे सात किलोमीटर दक्षिण दिशा में चलना होगा। आंसर दीजिएगा ऑप्शन नंबर ए, सात किलोमीटर दक्षिण दिशा। तो ये तो हो गया शॉर्ट इसका कि एकदम आराम से कम से कम समय में आप बगैर फिगर बनाए हुए बना सकते हैं। लेकिन यदि अगर फिगर बनाकर इसको हमें बनाना हो तब हम कैसे बनाएंगे उसको थोड़ा सा आप लोग समझ लीजिए। और यहाँ देखिए कैसे हम लोग फिगर को बनाते हैं। आइए थोड़ा सा बोर्ड पर समय दीजिएगा, एक मिनट में हम बताते हुए आगे बढ़ जाएंगे। सबसे पहले बोल रहा है सुमित एफ से चलना शुरुआत करता और पूरब की ओर पांच किलोमीटर। अब मानो किसी पॉइंट से एफ चल, एफ पॉइंट से चलना शुरुआत करता है सुमित और पूरब की ओर पांच किलोमीटर, तो ये हो गया पूरब दिशा में पांच किलोमीटर। फिर बोला बाएं मुड़ता और दस किलोमीटर, यहाँ से बाएं मुड़ेगा तो ऊपर की ओर जाएगा और ये कितना चलता है दस किलोमीटर। फिर बोला फिर बाएं मुड़ता और आठ किलोमीटर, अब यहाँ से ये बाएं मुड़ेगा आठ किलोमीटर जाएगा तो इसके समानांतर यहाँ से यहाँ की दूरी हो गया पाँच और चलता है आठ, तो इस पॉइंट तक आठ किलोमीटर चलता है, तो इसको थोड़ा सा छोटा रखिए, यहाँ तक हो जाएगा तीन, तो पाँच और तीन यहाँ से हो गया आठ किलोमीटर। फिर बाएं मुड़ता और तीन किलोमीटर चलता है, यहाँ से वह फिर एक बार अपनी बाईं ओर मुड़ता और ये तीन किलोमीटर की दूरी तय करता है। बोला कि तीन किलोमीटर ड्राइव कर, अंत में वह बाएं मुड़ता और तीन किलोमीटर ड्राइव करके बिंदु जी पर पहुंच जाता है। एक मिनट रुक जाइए, चलिए ध्यान दीजिए। तो यहाँ बोला गया आठ किलोमीटर ड्राइव करके फिर बाएं मुड़ता है और तीन किलोमीटर चलता, अंत में वह बाएं मुड़ता है और तीन किलोमीटर ड्राइव करता है। ये कहाँ से दिक्कत आ रही है, पहले एक एक लाइन को मिलाना दीजिए। बोला सुमित बिंदु एफ से एफ से पूरब की ओर पाँच किलोमीटर ड्राइव करता है, ठीक है। फिर वह बाएं मुड़ता और दस किलोमीटर चलता है, फिर बाएं मुड़ता है और आठ किलोमीटर चलता है, वह फिर बाएं मुड़ता है और बाएं मुड़ता और तीन किलोमीटर ड्राइव करता है, ठीक है। अंत में वह बाएं मुड़ता और तीन किलोमीटर ड्राइव करके बिंदु जी पर पहुंच जाता है। अब यहाँ से तीन किलोमीटर चलेगा तो इस पॉइंट पे पहुंचेगा और ये पॉइंट हो गया आपका जी।
तब सवाल में पूछा बिंदु जी से एफ तक पहुंचने के लिए, तो जी से एफ तक पहुंचने के लिए आपको नीचे की ओर आना पड़ेगा और नीचे की ओर डायरेक्शन होता है साउथ, और ये दूरी आपका इस पॉइंट से यहाँ का हो जाएगा सात किलोमीटर। तो आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो चौंसठ का जो आंसर है वो आपका हो जाएगा बाबू ऑप्शन नंबर ए। तो जिन्होंने भी चौंसठ का ए दिया होगा उनका बिल्कुल सही आंसर हुआ होगा। चौंसठ के बाद आइए क्वेश्चन नंबर पैंसठ देखिएगा क्या कर रहा है। तो पैंसठ नंबर में यहाँ पर देखिए, हमेशा इनइक्वलिटी में एक चीज ध्यान रखना है कि यदि सिंबल सेम डायरेक्शन है तब तो रिलेशन बनेगा, और यदि सिंबल दो एलिमेंट के बीच अपोजिट डायरेक्शन है तो रिलेशन नहीं बनेगा। कहने का मतलब ये है कि अगर हम कहें ये ग्रेटर, ये लेस और ये इक्वल, तो ये तीनों सिंबल आपका डेफिनिट सिंबल कहलाता है। ये तीनों आपका कौन सा सिंबल है, तो ये आपका डेफिनिट है, जबकि ग्रेटर इक्वल, लेस इक्वल और not equal ये आपका इनडेफिनिट सिंबल है। ये आपका इनडेफिनिट सिंबल है। ये कौन सा सिंबल है, तो ये आपका इनडेफिनिट इनडेफिनिट सिंबल है। क्लियर है। अब देखो एक चीज, जब डेफिनिट और इनडेफिनिट की बात आ रही है तो दो एलिमेंट के बीच में जब कभी भी एक भी जगह ये डेफिनिट सिंबल आ गया तो इसी के आधार पे आंसर देंगे और वो हमेशा सत्य माना जाता है। क्यों? क्योंकि ये आपका इनडेफिनिट है। पहला कहता है बी लेस देन डी। अब यदि हम बी से डी के बीच में आए तो ये आपका डिफिनिट है, जबकि बी और डी के बीच में कहीं भी आपका डिफिनिट। अच्छा एक चीज देखिए, दूसरा पॉइंट एक और याद रखिए कि अपोजिट डायरेक्शन कभी भी रिलेशन नहीं बनाता। जैसे ग्रेटर भी दे दिया दो एलिमेंट के बीच में, ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन है, ये सिंबल भी अपोजिट डायरेक्शन हो गया, ये सिंबल भी आपका क्या है अपोजिट डायरेक्शन, और ये सिंबल भी आपका क्या है अपोजिट डायरेक्शन सिंबल। तो जब इस प्रकार से दो एलिमेंट के बीच में कहीं भी अपोजिट डायरेक्शन का सिंबल आ गया तो उनके बीच में नो रिलेशन होगा, कोई डेफिनेट कंक्लूजन नहीं। अगर यहाँ बी और डी के बीच देखें तो देखिए बी के तरफ लेस है, लेस है, सेम डायरेक्शन, यहाँ भी सेम हो गया, लेकिन यहाँ ये दोनों अपोजिट डायरेक्शन सिंबल हो गया, तो बी और डी के बीच में नो रिलेशन, पहला कंक्लूजन गलत। अब कह रहा A greater than equal B, अगर ए से हम बी के तरफ चलें तो देखिए ए के तरफ ग्रेटर तो ये ग्रेटर है ए के तरफ, और ग्रेटर इक्वल बी तो ये इनडिफिनिट ही है यहाँ भी और यहाँ भी इनडिफिनिट ही है। इस आधार पे दूसरा कंक्लूजन आपका सही होगा, पहला आपका गलत आंसर दीजिएगा। केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है, आपका आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर डी, केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। तो पैंसठ का आंसर दीजिएगा ऑप्शन नंबर डी। पैंसठ के बाद आइए अगले सवाल की ओर देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अब यहाँ पर अगला सवाल है आपका नवासी। नवासी में बोला गया कि दीपक, गुरकिरण, शहीद और विक्रांत नामक चार व्यक्ति एक वर्गाकार मेज के चारों ओर इसके केंद्र की ओर मुख करके बैठे हुए हैं। ये चार व्यक्ति जो हैं एक वर्गाकार टेबल के चारों ओर केंद्र की ओर वो इस तरह बैठे हैं कि प्रत्येक व्यक्ति मेज की प्रत्येक भुजा के मध्य में, प्रत्येक भुजा के मध्य में बैठेगा। तो चार व्यक्ति का बैठने का स्थान ये, सभी का चेहरा हो जाएगा अंदर की ओर, तो इसका नीचे लेफ्ट ऊपर राइट, इसका इधर लेफ्ट इधर राइट, इसका ऊपर लेफ्ट नीचे राइट, इसका इधर लेफ्ट इधर राइट। अब सवाल में आगे बोला जाता है कि विक्रांत जो है वह दीपक के दाईं ओर ठीक बगल में, तो आप विक्रांत को चारों में से कहीं भी बिठा दीजिए। अगर आप मानकर चलो कि ये वाला जो स्थान है ये विक्रांत का स्थान है, ये अगर विक्रांत का स्थान होगा तो इसके ठीक दाईं ओर बगल में कौन बैठेगा? बोला गया विक्रांत दीपक के दाईं ओर, तो ये वाला स्थान जो है तब दीपक का हो जाएगा और दीपक के ठीक दाईं ओर वाले स्थान पे यहाँ विक्रांत बैठेगा। अब देखिए अगला स्टेटमेंट फिर कहता है कि शाहिद विक्रांत के सामने, अगर शाहिद विक्रांत के सामने तो विक्रांत यहाँ है, तब ये वाला जो स्थान है ये आपका शाहिद का स्थान हो जाएगा। अब एक व्यक्ति आपके पास बच रहा है वो है गुरकिरण, तो ये वाला स्थान जो है वो गुरकिरण का हो जाएगा। अब देखिए आपसे सवाल में क्या पूछा गया, सवाल पूछ रहा है तो गुरकिरण के बाईं ओर ठीक बगल में कौन है, तो गुरकिरण के ठीक बाईं ओर में यहाँ विक्रांत बैठा है, तो आपका आंसर हो जाएगा विक्रांत, ऑप्शन नंबर डी। नवासी का आंसर दीजिएगा बाबू ऑप्शन नंबर डी। नवासी के बाद आइए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Ankita Kumari option A answer दे रहे हैं, ए नहीं होगा, यहाँ पे आंसर ऑप्शन नंबर डी होगा, जो कि आपका एकदम निश्चित है कि विक्रांत जो है गुरकिरण के ठीक बाईं ओर में बैठा हुआ है। नवासी के बाद क्वेश्चन नंबर नब्बे देखिएगा, तो यहाँ पर देखिए क्या दिया गया है, तो सीधा ये एनालॉजी नंबर एनालॉजी है। तो यहाँ पर है बाबू अट्ठाईस गुने दो छप्पन जोड़ साठ, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं किया है, गुना दो किया गया लेफ्ट से राइट और जोड़ इसमें चार किया गया, गुने दो अट्ठाईस गुने दो छप्पन और चार जोड़ देंगे साठ। उसी प्रकार तैंतीस गुने दो आपका हो जाएगा छियासठ और जोड़ चार करेंगे तो सत्तर। बस वही पैटर्न को फॉलो करिए तो होगा इकतालीस गुने दो बेरासी, अब बेरासी और चार हो जाएंगे छियासी, तो यहाँ पे राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी नंबर यहाँ पर होगा छियासी। अभी इकतालीस गुने दो हो गया बेरासी और जोड़ चार आपका यहाँ नंबर क्या हो जाएगा छियासी। तो क्वेश्चन नंबर नब्बे का आंसर दीजिएगा ऑप्शन नंबर डी। नब्बे के बाद आइए क्वेश्चन नंबर इक्यानवे देखिएगा, तो इसमें बोला गया क्रिप के चित्र की ओर इंगित करते हुए पूर्वी ने कहा वह मेरे भाई।
अब पूर्वी यहाँ क्या कहता है, क्रिप के चित्र की ओर इशारा करते हुए कहता है कि वह मेरे भाई, वह मेरे भाई की पत्नी, वह मेरे भाई की पत्नी की इकलौती बेटी, इकलौती बेटी के दादा का बेटा, इसके दादा का बेटा है, बेटा है तो अगर इसका दादा होगा यानी कि इसके पिता के पिता हो गया इसका दादा। अब इसका बेटा, तो इसका बेटा ये भी हो सकता है या इसका अन्य कोई भाई भी हो सकता है, तो क्रिप ये भी हो सकता है और क्रिप ये भी हो सकता है, दोनों। अब सवाल में पूछा पूर्वी का क्रिप से क्या संबंध है, तो यहाँ पूर्वी जो है वह क्रिप की क्या होगी, तो चाहे क्रिप यहाँ हो या यहाँ हो, दोनों स्थिति में ये पूर्वी जो है वो क्रिप की क्या रहेगी, बहन ही रहने वाली है। तो यहाँ पे राइट आंसर चला जाएगा बहन, अर्थात ऑप्शन नंबर ए आपके सही आंसर होंगे। तो इक्यानवे का आंसर दीजिएगा बाबू ऑप्शन नंबर ए। इक्यानवे के बाद आइए question number, Sonu B O B D answer दिए हैं बाबू, डी आंसर नहीं, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर होगा बहन। आगे आइए बिरानवे नंबर, बिरानवे में आपसे पूछा गया कि ये चित्र जो है किसको दर्शाता है, तो देखिए विद्यार्थी, अंशकालिक कर्मचारी और लड़कियां। तो कुछ अंशकालिक कर्मचारी विद्यार्थी भी होते हैं, कुछ अंशकालिक कर्मचारी लड़कियां भी होती है और कुछ लड़कियां विद्यार्थी भी होती है, यानी इन तीनों का आपस में कुछ कुछ का संबंध है और ये फिगर तीनों के बीच कुछ कुछ का रिश्ता को दर्शाता है। तो यहाँ राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। बिरानवे का आंसर दीजिएगा option number A. Satish Kumar Yadav ji बिरानवे का ए आंसर दिए हैं जो कि बिल्कुल ही सही आंसर है आपका। आइए बिरानवे के बाद क्वेश्चन नंबर तिरानवे देखेंगे, तो यहाँ भी आपका लेटर एनालॉजी से दिया, एकदम सिंपल एनालॉजी। देखिए Q का अपोजिट J है, Z का अपोजिट A है, C का अपोजिट X है, T का अपोजिट G है। तो उसी प्रकार M का अपोजिट N हो जाएगा, R का अपोजिट I होगा, D का अपोजिट W होगा और Y का अपोजिट B होगा। तो आपका आंसर होगा N I W B, option number B आपके बिल्कुल सही आंसर होंगे। तो सोनू आंसर दिए हैं बी नंबर जो कि बिल्कुल ही सही आंसर है। तो क्वेश्चन नंबर तिरानवे का answer C, B number, Sonu भी बी दिए हैं, सतीश कुमार यादव जी भी बी आंसर दिए हैं, बिल्कुल सही आंसर है आप लोगों का। आइए बी के बाद आगे हम लोग बढ़ ये तिरानवे के बाद चौरानवे नंबर पे आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हमारा क्या आंसर होगा। तो देखिए यहाँ जो आपका आंसर होगा वो कौन सी आकृति जाएगी, उसको सबसे पहले इस आकृति को पूरा करना है। तो इस आकृति को पूरा करने के लिए पहले तो ये छोटी वाली आकृति को हम बनाएंगे तो हमारा ये फिगर बनेगा। अब बड़ी वाली आकृति इसको देखकर बनाइए तो यहाँ पर आपका ये आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर आपके ये वाले फिगर आ गए। अब इसके बाद देखिए ये बीच में एक लाइन है तो यहाँ से ये बीच में ये लाइन आ जाएगा और इधर आपका ये वाला है तो यहाँ इधर, चलिए ध्यान दीजिएगा, एक आपका ऐसे फिगर बन जाएगा एक मिनट रुकिए, ये वाला लाइन जो है यहाँ से ऐसे मिल रहा है तो यहाँ भी ऐसे मिलेगा, और ये होने के बाद ये होने के बाद एक लाइन जो है यहाँ से इसको मिलाया गया इस वाले लाइन से, यहाँ से इसको मिलाएंगे तो ऐसे बनेगा। अब देखिए ये किस आकृति में ये फिगर आपको दिखाई दे रहा है, जिस आकृति में ऐसा फिगर होगा वही आपका सही आंसर होगा। वो आकृति आपका ऑप्शन नंबर सी में है, तो राइट आंसर दीजिएगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी। तो यहाँ पे आंसर चौरानवे का जिन्होंने सी आंसर दिया है बिल्कुल सही आंसर है। सोनू जी सी आंसर दिए, अनिकेत जी सी दिए हैं, सतीश कुमार यादव जी भी सी आंसर दिए हैं, बिल्कुल ही सही आंसर है। चौरानवे के बाद आइए क्वेश्चन नंबर पंचानवे देखिएगा। तो यहाँ पर बोला गया एक विशिष्ट कूट भाषा में स्टोर को आठ सात, देखिए यहाँ भी क्या है, सारे लेटर का अपोजिट राइट साइड से उसका पोजीशन नंबर लिखा गया। एस का राइट से आठ होता है, टी का राइट से सात होता है, ओ का राइट से बारह होता है, आर का राइट से नौ होता है और ई का राइट से बाईस होता है। उसी प्रकार प्योर में देखिएगा तो पी का राइट से ग्यारह, यू का राइट से छः, आर का राइट से नौ और ई का राइट से बाईस। यानी जो लेटर दिया गया उसका राइट छोर से पोजीशन नंबर लिखकर कोड किया गया। तो इसी पैटर्न को फॉलो करेंगे तो ए का राइट से पोजीशन होगा छब्बीस, एस का आठ हो जाएगा, फिर एस का आठ होगा, यू का छः होगा, आर का नौ होगा, ई का बाईस होगा और डी का तेईस हो जाएगा। तो राइट छोर से ये पोजीशन बनेंगे। आंसर दीजिएगा छब्बीस अठासी उनहत्तर, छब्बीस अठासी उनहत्तर बाईस तेईस, ऑप्शन नंबर डी आपके बिल्कुल सही आंसर होंगे। तो पंचानवे के बाद यहाँ जो डी आंसर है वो आपका सही आंसर जाएगा। सारे लेटर का राइट छोर से पोजीशन नंबर लिखकर उसका कोड किया गया। अनिकेत कुमार जी आंसर डी दिए हैं। आइए अगले क्वेश्चन पंचानवे के बाद छियानवे नंबर पूछा गया यहाँ पांच वाले फलक के विपरीत पर, पांच के विपरीत, तो देखिए इन दोनों में पांच आप पांच आपका कॉमन है। तो हमेशा ध्यान रखिए कि जब दो एक डाइस के दो व्यू दिया गया हो और उन दोनों में एक सतह आपका कॉमन हो, तो जो सतह कॉमन हो वहां से क्लॉकवाइज आप लिख लीजिए। तो ये हो गया पाँच एक तीन, अगर क्लॉकवाइज लिखेंगे तो होगा पाँच एक तीन, और इस व्यू में देखिए पाँच दो और चार, तो यहाँ पाँच के नीचे पाँच दो चार, तो पाँच दो क्या है बाबू चार, तो यहाँ पर हो जाएगा चार। अब देखिए समान अंक के अपोजिट हमेशा वही अंक होगा जो इन दोनों पर लिखा हुआ नहीं है। इन दोनों पे छः नहीं है तो पाँच के अपोजिट यहाँ छः हो जाएगा, एक के अपोजिट दो, तीन के अपोजिट चार। आपसे पूछा पाँच के अपोजिट क्या होगा, तो पाँच के अपोजिट छः, आंसर दीजिएगा सी नंबर। छियानवे के बाद आइए क्वेश्चन नंबर संतानवे में।
तो यहाँ पर बोला गया कि किसी निश्चित कोड भाषा में, देखिए ये भी एकदम अपोजिट लेटर लिखकर कोड किया। सी का अपोजिट लेटर होता है एक्स, ए का अपोजिट लेटर होता है जेड और आर का अपोजिट लेटर होता है आई। उसी प्रकार टी का अपोजिट लेटर जी होता है, ओ का अपोजिट आपका एल होता है और पी का अपोजिट के होता है। तब आपसे फादर का कोड पूछा तो देखिए एफ का अपोजिट लेटर यू, ए का अपोजिट जेड, टी का अपोजिट जी, एच का अपोजिट एस, ई का अपोजिट we और आर का अपोजिट I. तो आंसर जाएगा U Z G, U Z G S V I, option number B आपके बिल्कुल सही आंसर होंगे। क्वेश्चन नंबर संतानवे का जो आंसर जाएगा वो आपका ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा। संतानवे के बाद आइए क्वेश्चन नंबर अंठानवे देखिएगा, तो ये आपका साइलोगिज्म चैप्टर से क्वेश्चन है। तो यहाँ पर बोला गया सभी नर्स डॉक्टर है। पहला स्टेटमेंट कहता है कि सभी नर्स, ये सारे के सारे नर्स डॉक्टर हैं। फिर बोला गया सभी डॉक्टर डिजाइनर है, ये सारे डॉक्टर जो हैं वो डिजाइनर हैं। और फिर बोला कुछ नर्स आर्किटेक्ट हैं, तो कुछ नर्स आर्किटेक्ट का फिगर आप लोग इस रूप में बनाइएगा। अब देखो साइलोगिज्म के क्वेश्चन में एक पॉइंट हमेशा याद रखना बाबू कि जब एक सर्कल दूसरे के अंदर हो इस रूप में, जैसे डिजाइनर के अंदर डॉक्टर, डॉक्टर के अंदर नर्स है, तो यहाँ पर अंदर से बाहर जो कंक्लूजन दीजिएगा वो आप ऑल में भी देंगे और सम में भी देंगे, लेकिन बाहर से अंदर जो आपका कंक्लूजन होगा वो आपका केवल और केवल सम में निकाला जाएगा। यदि बाहर से अंदर कंक्लूजन में ऑल में रहेगा तो ये ऑल का बोलना आपका गलत होगा। तीसरा दूसरा पॉइंट ये याद रखिएगा, जब दो एलिमेंट दो फिगर के बीच ऐसे ये कट का निशान बने तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि ये कट के निशान पे जब भी कंक्लूजन होगा तो वो केवल और केवल सम में निकाला जाएगा। यदि इस जगह पे आप कंक्लूजन ऑल में बोलेंगे तो ये ऑल का बोलना आपका क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका यहाँ पर जो कंक्लूजन जाएगा क्या देखिएगा, पहला कंक्लूजन कहता है कुछ डिजाइनर आर्किटेक्ट हैं। तो देखिए यहाँ डिजाइनर और आर्किटेक्ट के बीच यहाँ कट का निशान है और कट के निशान पे सम का बोलना आपका क्या होगा, सही। दूसरा बोला कोई डॉक्टर आर्किटेक्ट नहीं है। अब एक चीज और ध्यान रखिएगा कि जब दिए गए सारे स्टेटमेंट आपका पॉजिटिव हो, ये तीनों स्टेटमेंट आपका पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव स्टेटमेंट में कभी भी ये निगेटिव कंक्लूजन नहीं निकाला जाता है और इस आधार पे दूसरा कंक्लूजन आपका गलत होगा। तो यहाँ पे आंसर दीजिएगा ऑप्शन नंबर बी, केवल निष्कर्ष एक अनुसरण करता है। तो अंठानवे का आंसर क्या चला जाएगा बाबू, ऑप्शन नंबर बी चला जाएगा। अंठानवे के बाद आइए क्वेश्चन नंबर निन्यानवे हम लोग देखते हैं क्या है। तो निन्यानवे में यहाँ पे आपको नंबर दिया गया है बाबू सात, उसके बाद है आपका तेरह, फिर दिया गया है पच्चीस, पच्चीस के बाद है तैतालीस, उसके बाद पूछा गया क्वेश्चन मार्क और फिर दिया गया है संतानवे। अब यहाँ पैटर्न क्या उसको समझे, तो यहाँ सात छः आपका तेरह हो जा रहा है, तेरह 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 बारह आपके पच्चीस हो जा रहे हैं। अब पच्चीस और तैंतालीस प्लस अट्ठारह, पच्चीस अट्ठारह तैंतालीस, तो आगे क्या करेंगे, तो देखिए छः दूना बारह, छः तिया अट्ठारह, यहाँ छः गुना दो किया गया, छः गुने दो आपके हो गए हैं बारह गुना दो, है ना, छः गुना तीन हो गया अट्ठारह, तो छः गुना चार, छः छः का अंतर है, यहाँ भी छः का अंतर, यहाँ भी छः का अंतर, तो अट्ठारह और छः आपका होगा चौबीस, यहाँ पे आप चौबीस जोड़ेंगे तो तैंतालीस और चौबीस आपका हो जाएगा सड़सठ। और फिर देखिए यहाँ फिर छः का अंतर जाएगा तो चौबीस और छः आपका हो जाएगा तीस, और सड़सठ और तीस जोड़ेंगे तो आपका नंबर हो गया संतानवे। और यही सीरीज का एक पैटर्न है और इस आधार पे आपका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो निन्यानवे का जो आंसर दीजिएगा वो आपका चला जाएगा ऑप्शन नंबर ए। निन्यानवे के बाद आइए क्वेश्चन नंबर सौ देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे दिया है वह चौंसठ इक्यावन अड़तीस। तो देखिए यहाँ चौंसठ और इक्यावन के बीच का जो अंतर है वो कितने का है, तो यहाँ पर आपका तेरह का अंतर है, माइनस तेरह, और इक्यावन अड़तीस के बीच भी यहाँ माइनस तेरह, यानी सेम नंबर का अंतर है। अब ऐसे अगर हम ऑप्शन को ढूंढें तो देखिए यहाँ पैंतालीस चौवन, इन दोनों तीनों के बीच अंतर बहुत ज़्यादा हो जा रहा है। बाईस और यहाँ पर आपका हो गया अट्ठाईस, बाईस अट्ठाईस पचास, और यहाँ पर आपका अंतर है उनतीस का, तो ये भी दोनों आंसर नहीं जाएगा। अगर बी को देखें तो यहाँ देखिए यहाँ भी अंतर आपके ज़्यादा का है, ये भी आंसर नहीं। बावन छियालीस, तो बावन में से माइनस छः कर बावन में से छः करेंगे तो छियालीस, और छियालीस माइनस छः करेंगे तो चालीस हो जाएगा। यहाँ सेम नंबर का अंतर जा रहा है और इस आधार पे आंसर दीजिएगा ऑप्शन नंबर डी। ऐसे क्वेश्चन जो है ये आपका नंबर एनालॉजी का क्वेश्चन है, जिसमें पहला जो नंबर दिया गया उन सभी का आपस में जो संबंध होगा वैसे ही संबंध आपको ढूंढना है। तो यहाँ पर अगर तेरह तेरह का ही अंतर किसी में होता तो वो आपका मजबूत आंसर होता, लेकिन यहाँ तेरह तेरह का अंतर नहीं, तो हम एक समानता ये देख रहे हैं कि यहाँ दोनों नंबर के बीच जो अंतर है वो सेम नंबर है, तेरह तेरह, तो यहाँ भी सेम नंबर है छः और छः, और इस आधार पे आंसर दीजिएगा ऑप्शन नंबर डी। तो जिन्होंने भी सौ का आंसर डी, सोनू कुमार इनके जी डी आंसर दिए हैं, बिल्कुल ही सही आंसर है। तो हमारे जितने भी साथी आज एनटीपीसी का टेस्ट दिए और उसका भी आपका डिस्कशन हुआ, तो आप लोग एक गलतियां करते हैं लाइव में, तो आप बहुत सारे जुड़े हुए हैं, लेकिन करते हैं क्या है कि यहाँ आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में नहीं देते हैं। सबसे पहला काम, एक तो आपने क्लासरूम में आकर टेस्ट दे दिया, बना लिया। दूसरा काम क्या करिए कि जब डिस्कशन चले ना, कॉपी और पेन साथ में रखिए। उससे ये होगा, कॉपी पेन जब आपके साथ होगा तो जो जो क्वेश्चन यहाँ स्क्रीन पे दिखे उसको तुरंत बनाकर उसका आंसर करिएगा। इससे आपका जब सही होगा तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। ये शुरुआत हर कल सब्जेक्ट में आप कीजिए, और कम से कम खास करके मैथ और REASONING में तो हर हाल में कीजिए, ये आपके लिए ज़्यादा फायदेमंद होगा। मैथ REASONING एक बार बनाने से सीख जाना वो अलग चीज़ें हैं। किसी भी कंपटीशन एग्जाम को निकालने के लिए हमेशा ध्यान रखिए दो चीज़ों का होना सबसे ज़्यादा जरूरी है, एक है नॉलेज, दूसरा है प्रैक्टिस। एक ही क्वेश्चन को आप जितना बार प्रैक्टिस में लेंगे हर बार आपका टाइमिंग कम होता जाएगा, ये सबसे ज़्यादा जरूरी है। तो इसलिए क्लास में टेस्ट देने के बाद जब यहाँ डिस्कशन लाइव चलता है तो कॉपी और पेन अपने सामने रखिए और हर क्वेश्चन को सॉल्व करके आप लोग भी अपना अपना आंसर देते रहिए, जिससे आप लोगों का समझ में ज़्यादा आएगा प्रैक्टिस। अनिकेत कुमार जी लिख रहे हैं अब छोड़ दीजिए सर जी, तो अनिकेत जी अब मेरा छोड़ने का वक्त आ ही गया है, हमारा समय हमारा सेवा अब हो गया है समाप्त। अब इसके बाद कोई और सब्जेक्ट होगा तो उसका क्लास लगेंगे, वरना देखा जाएगा। अब बाकी अभी तो और सब्जेक्ट होंगे ही, अभी तो जीके जीएस और REASONING ही हुआ है, मैथ अभी आपका बचा हुआ है तो उसके भी क्लासेज ये डिस्कशन आप लोगों के होंगे। तो सभी हमारे साथ जितने भी लाइव जुड़े उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन आगे से आप लोग एकदम कोशिश करिए लाइव जुड़ने का, ये नहीं कि बाद में रिकॉर्डेड डिस्कशन देख लें। डिस्कशन जब भी करिए लाइव जुड़कर करिए, उसका चार गुना फायदा आपको दो चार डिस्कशन के बाद नजर आएगा, आपका कॉन्फिडेंस लेवल धीरे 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 हाई होता चला जाएगा। तो आज के लिए हम इतना ही रहने देते हैं। विशेष हम लोग मिलेंगे अगले सेट में, जो कि अगला सेट आपका अगले सैटरडे और संडे होगा। जो भी अभी तक टेस्ट में एडमिशन नहीं लिए हैं, अभी तक एडमिशन नहीं करवाए, वो सारे टेस्ट में एडमिशन करवाइए और टेस्ट आप लोग रेगुलर देते रहिए। तब तक के लिए इतना ही, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और मन लगाकर सेट देते रहिए। तब तक के लिए गुड नाइट, शुभ रात्रि।
जय हिंद मेरे प्यारे साथियों, क्या हाल चाल है। एनटीपीसी का पहला क्लास में आपका स्वागत है। चलिए, आप तो नाम तो जान ही रहे होंगे। आइए जो है नाम में कुछ नहीं रखा है, क्वेश्चन में क्वेश्चन चलते हैं। पहला क्वेश्चन देखेंगे। अब इसको गुना करना है, लेकिन आपको गुना करने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, ये भी बात ध्यान रखना है कि दशमलव के जगह पे जोड़ में दशमलव के जगह पे दशमलव रखते, गुना तुम जैसे तैसे कर दो और गिन कर जो है दशमलव को बैठा दो, लेकिन जोड़ में दशमलव के सामने में दशमलव रखा जाता है। गुना करोगे बत्तीस गुना बत्तीस दस सौ चौबीस होता है। कितने अंकों के बाद दशमलव जाएगा? तो एक दो तीन अंक यहाँ है, एक दो तीन चार, सुनोगे एक दो तीन चार और तीन, सात अंकों के बाद एक दो तीन चार पांच छह सात अंकों के बाद दशमलव यहाँ पे होगा। और वहां से जो है ये ये एक दो तीन, तो एक दो तीन, उसके बाद क्या है तो थ्री टू है। अब इसको जोड़िएगा तो ये चार दो, ठीक है, ये दो चार एक दो तीन, देख लीजिए किस ऑप्शन में है। तो सर जी तीन जीरो चार दो दो चार, यही आंसर हो जाएगा आपका। आंसर क्या होगा? सी होगा। बच्चे आंसर क्या होगा? सी होगा।
इस क्वेश्चन का आंसर बताने की प्रयास करेंगे। तो बच्चे सिंपल सी बात है, इसको हम लोग पहले ठीक करेंगे। ये चीजें गड़बड़ है, ये चीजें ठीक है, ये चीजें गड़बड़ है। तो ऊपर नीचे आप x से डिवाइड कर दो। जैसे आप ऊपर नीचे x से डिवाइड करोगे तो ये थ्री हो जाएगा, यहाँ डिवाइड करोगे तो ये टू एक्स हो जाएगा, और यहाँ डिवाइड करोगे तो टू बटा एक्स हो जाएगा, टू बटा एक्स हो जाएगा, और ये माइनस फाइव हो जाएगा, क्योंकि x में डिवाइड करोगे, x से डिवाइड करोगे तो फाइव हो जाएगा केवल। तो दोनों जगह दो है तो ये तीन हो गया, दोनों जगह दो है, दो कॉमन हो जाएगा, तो दो कॉमन होगा तो x plus में वन बाय एक्स और माइनस में फाइव, ये आंसर होगा। अब बताओगे ऊपर में तीन और इसकी मान है कितना पांच, तो ये पांच दूनी दस, दस में से पांच जाएगा तो कितना होगा पांच, तीन बटा पांच। आंसर क्या हो जाएगा तीन बटा पांच, ऑप्शन सी होगा। बोला गया एक सीढ़ी एक दीवार के सहारे इस प्रकार खड़ी है कि देखोगे एक दीवार है और सीढ़ी इस प्रकार खड़ी है कि बोला जाता है, क्या बोला गया है कि इस प्रकार खड़ी है कि दीवार से उसके पाद बिंदु से दो पॉइंट पाँच मीटर उसका शीर्ष भूमि से छह मीटर ऊंचे स्थित एक खिड़की के आधार को स्पर्श करती है। कहने का इसका अर्थ है कि छह मीटर ऊपर एक कोई खिड़की है वहां स्पर्श करती है और दीवार के पाद बिंदु से कितना तो दो पॉइंट पाँच मीटर इधर है। अब बोला गया है छह मीटर ऊंचा है, तो बोला जाता है क्या सीढ़ी की लंबाई ज्ञात करें, यही सीढ़ी है इसकी लंबाई ज्ञात करें। एक बात मुझे बताने की प्रयास करोगे, पांच बारह तेरह एक ट्रिपलेट होता है। ट्रिपलेट मतलब नब्बे डिग्री के नब्बे डिग्री समकोण त्रिभुज में ये चीजें लगता है। पांच बारह तेरह, बच्चे पांच की आधा करोगे तो टू पॉइंट फाइव हो जाएगा, छह की आधा बारह के आधा करोगे छह हो जाएगा, और तेरह के आधा करोगे तो साढ़े छह हो जाएगा। तो टू पॉइंट फाइव तो है, छह तो है, तो ये कितना होगा तो सर सिक्स पॉइंट फाइव होगा। आंसर क्या हो जाएगा सी। आंसर बच्चे क्या हो जाएगा सी। पीडीएफ कहाँ मिलेगा? पीडीएफ मिलेगा platform by Naveen Kumar Singh channel पे बच्चे, platform by Naveen Kumar Singh channel पे मिलेगा।
टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। एक बात सुनोगे, बोला गया ए और बी का अनुपात फोर is to three है, छह वर्ष के बाद ए की आयु छब्बीस वर्ष हो जाएगी, हो जाती है। अब बोला गया बी का वर्तमान आयु ज्ञात करें। एक बात बताओगे, ए और बी का अनुपात दिया गया है चार एक्स और थ्री एक्स, ये ए है और ये बी है। छह वर्ष के बाद तो ए में छह वर्ष के बाद तो चार एक्स प्लस छह बोला गया छब्बीस वर्ष का हो जाएगा, तो इधर छह जाकर घटेगा तो बीस हो जाएगा, तो एक्स की मान पांच हो गया। एक्स की मान पांच हो गया तो बी की वर्तमान आयु, तो बताओगे एक्स की मान पांच तो तीन की थ्री एक्स की मान कितना होगा, पांच दिए पंद्रह। आंसर बच्चे क्या हो जाएगा, डी। आंसर क्या हो जाएगा, डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इस प्रश्न को देखेंगे क्या है, तो इसका एक पैटर्न होता है। क्या होता है कि जहां से शुरुआत हुआ, जहां से अंत वहीं से शुरू। देखोगे अंत दो से, फिर दो से शुरू, तीन से अंत तीन से शुरू, चार से शुरू, चार सुनोगे चार से अंत चार से शुरू, पांच से अंत पांच से शुरू, इसी तरह करते करते ये दस तक गया है। तो जहां से शुरू वहीं पे अंत, तो इसको डायरेक्ट बना सकते हैं कि वन बटा कॉमन डिफरेंस। कॉमन डिफरेंस मतलब ये दोनों के बीच में कितना का अंतर है, यहां पे फर्स्ट नंबर माइनस में लास्ट नंबर, आंसर डायरेक्ट आ जाएगा माइनस में लास्ट नंबर। तो कॉमन डिफरेंस तो एक है, कुछ नहीं लिखेंगे, लेकिन फर्स्ट नंबर क्या है सर, एक बटा में एक माइनस में अंतिम नंबर, अंतिम नंबर क्या है एक बटा दस, एक बटा दस। इसको सॉल्व करेंगे आंसर आ जाएगा, क्या होगा, दस में से एक जाएगा नौ बटा दस, डायरेक्ट आंसर आ गया। आंसर बच्चे क्या होगा, ए। आंसर क्या होगा, ए होगा। चलिए कोई दिक्कत है, कोई समस्या है तो बोलोगे। इस प्रश्न के आंसर बताओगे एल सी एम क्या होता है, तो बच्चे याद रखोगे एल सी एम जो होता है वो मैक्सिमम पावर, मैक्सिमम पावर होता है, maximum power of prime number. क्या, तो maximum power of prime number. और एच सी एफ क्या होता है, एच सी एफ होता है minimum power, minimum power of prime number. तो सर एल सी एम ढूंढना है, तो एल सी एम जब ढूंढना है ना, तो इस टाइप के प्रश्न में दो यहां भी है, यहां भी है और यहां भी है, तो सबसे मैक्सिमम पावर क्या है, तो दो पे पावर दो है। आगे बताओगे तीन यहां भी है, तीन यहां भी है, तीन यहां भी है, मैक्सिमम पावर वाला ढूंढो तो तीन पे पावर दो। पांच बताओ यहां भी है, यहां भी है, यहां भी, लेकिन मैक्सिमम पावर पांच पे पावर दो। सात बताओ सब जगह है लेकिन मैक्सिमम कहीं नहीं है, यही सात पर पावर सात ही हो, सात का सात ही होगा। अब बताओगे इसको गुना करोगे दो दूना चार और ये पांच के स्क्वायर पच्चीस, पच्चीस चौके सौ, सॉरी पच्चीस चौके सौ, ठीक है, और ये तीन या नौ, नौ सती तिरसठ, तिरसठ पे पावर डबल जीरो। आंसर क्या हो जाएगा, बी। आंसर बच्चे क्या हो जाएगा, बी।
हाँ बताइए बउआ, सेट एक बोला जा रहा है, सेट सेट एक मैथ सॉल्व करा दीजिए सर। अच्छा बिल्कुल करा देंगे। हाँ डिस्कशन में क्वेश्चन पी डी एफ ठीक है, जो भी आप लिख रहे हैं कि कमेंट मुझे साइड में दिखाई दे रहा है तो थोड़ा सा दिक्कत हो रही कमेंट देखने में, लेकिन फिर भी जो भी आप बोलेंगे सारा कमेंट हम देख रहे हैं और जो भी दिक्कतें होगी हम उसे ठीक करने की प्रयास करेंगे। देखो ये ज्योमेट्री की प्रश्न आया है और बेहतरीन प्रश्न है। त्रिभुज ए बी सी में डी ई समांतर है, पैरेलल है ए बी का, और डी ई बोला गया डी और ई क्रमशः भुजा ए सी और बी सी पर बिंदु है। एक बात बताओगे, सबसे पहले आप त्रिभुज बनाने की प्रयास करो, त्रिभुज बनाने की प्रयास करो क्या, तो सर जी ए बी सी, क्या, तो ए बी सी ये हो गया। एक बात बताओगे क्या बोला गया है कि डी ई पैरेलल है ए बी का, तो डी ई पैरेलल है ए बी का और डी और ई जो है वो ए सी पर है, यहां पे डी है और बी सी पर कौन है, तो ई है। ये दोनों आपस में क्या है बच्चे, पैरेलल है, है ना, ए बी की पैरेलल है। अब देखो यहां ध्यान से सुनने के प्रयास करोगे क्या दिया गया है, तो सर जी दिया गया है कि ए डी जो है ए से डी एक्स माइनस तीन है और ए से सी पूरा ए से सी यहां से यहां तक ए से सी क्या है, तो टू एक्स है, टू एक्स है। अब बताओगे अगर ये टू एक्स यहां से यहां एक्स माइनस थ्री है, ये टू एक्स है, तो टू एक्स में से ये घटा देंगे तो डी सी आ जाएगा। तो टू एक्स में से अगर ये घटाते हैं, ये माइनस लेके जाते हैं, तो टू एक्स में से एक्स जाएगा तो एक्स, और इसमें से ये घटा रहा है तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस थ्री हो जाएगा। आगे बोला गया कि बी ई, बी से ई जो है एक्स माइनस टू है, ठीक है, और बोला गया बी सी जो है टू एक्स प्लस थ्री है, तो इसमें से ये घटाएंगे तो टू एक्स में से एक्स जाएगा तो एक्स बचेगा, ठीक है, ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, इसमें से ये घट रहा है तो ये प्लस हो जाएगा, तीन और दो कितना हो जाएगा पांच। ये जब ये इसकी समांतर होती है तो थेल्स थ्योरम का ये कॉन्सेप्ट हो गया। थेल्स थ्योरम कहता है कि इधर का जो अनुपात ये दोनों का बनेगा वही अनुपात ये दोनों का बनेगा। कहने का मतलब है कि डी सी और बटा में ए डी का जो भी अनुपात होगा वही अनुपात ये वाला ई सी का बटा में क्या, तो बी ई का होगा, बी ई का होगा। तो डी सी कितना है, एक्स प्लस तीन है, और बट्टा में ए डी कितना है तो एक्स माइनस तीन है, बराबर ई सी कितना है तो सर एक्स प्लस फाइव है, और बी ई कितना है तो एक्स माइनस टू है। इसको सॉल्व करेंगे, ये इधर गुना होगा बच्चे एक्स स्क्वायर, तीन में से दो जाएगा, तीन में से दो जाएगा तो एक प्लस में एक्स, ठीक है, माइनस में तीन दूनी छह, ठीक है। एक बात बताओ, इधर गुना करेंगे तो इधर गुना करेंगे एक्स स्क्वायर, और आप बताओगे तो सर पांच में से तीन जाएगा तो दो, दो एक्स और पाँच तिया पंद्रह, इससे ये कट जाएगा, ठीक है, ये इधर जाके घटेगा और ये इधर आ जाएगा, तो x की मान दो एक्स में से x जाएगा तो x बचेगा, और ये पंद्रह में से छह जाएगा तो नौ होगा, तो x की मान कितना आ गया तो नौ। बच्चे बताओ सही है या गलत है? एक बात बताओगे ये सही है या गलत है? बत्तीस का आप आंसर बताओगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, इस प्रश्न को बताने की प्रयास करेंगे आप। इस प्रश्न का आंसर क्या होगा बताएंगे बुआ। बोला यदि किसी संख्या में पहले पंद्रह परसेंट की वृद्धि होती है फिर पंद्रह परसेंट की कमी होती है, इसका परिणाम क्या हुआ, इतना हो गया। एक बात बताओगे, एक की मान लीजिए कोई जो है संख्या x है उसमें पंद्रह परसेंट के पहले वृद्धि हुआ तो पंद्रह परसेंट के फ्रैक्शन मान तीन बटा बीस, तो बीस में तीन का वृद्धि हुआ तो तेईस बटा बीस। फिर आगे बोला गया है कि पंद्रह परसेंट के कमी हुआ, बीस में तीन का कमी होगा तो सत्रह बटा बीस, और ये कितना हो गया सात सौ बिरासी, सात सौ बिरासी हुआ। एक बात बताओ, सत्रह से काटोगे सत्रह चौका अड़सठ, अड़सठ तो सत्रह छक्का एक सौ दो, ये होगा तेईस दूनी छियालीस, अब ये हो जाएगा दो दूनी चार दूनी आठ, आठ सौ, एक्स की मान आठ सौ हो गया। आगे बोला जाता है कि यदि उस संख्या में ये जो संख्या आठ सौ पहले पच्चीस परसेंट की कमी किया जाता है तो पच्चीस परसेंट की जो फ्रैक्शन मान होगा वो एक बटा चार होगा, चार में एक की कमी करेगा तो तीन बटा चार हो जाएगा। फिर पच्चीस परसेंट का वृद्धि मतलब चार में एक का वृद्धि तो पांच बटा चार हो जाएगा। फिर बीस परसेंट का कमी तो बीस परसेंट का फ्रैक्शन मान एक बटा पांच, चार में एक का कमी तो कितना हो जाए, पांच में एक का कमी तो चार बटा पांच। परिणाम क्या होगा, पांच से पांच कट गया, चार से चार कट गया, ये चार दूनी आठ होगा, तीन दूनी छह, परिणाम हो जाएगा बच्चे संख्या जो आठ सौ था वो कितना हो जाएगा छह सौ। उतार लीजिएगा आंसर इसका, बताएंगे बच्चे इस प्रश्न का आंसर बताएंगे। बोला जाता है यदि p minus Q बराबर में तीन है, p q को गुना किया गया तो पांच है, बोला गया p q minus में आठ q पर पावर q है। अब बताना इसकी मान बताना, तो सीधा सीधी ये क्या पूछा गया है कि a minus B का a cube minus b की, a cube minus b cube, तो a cube minus b cube क्या होता है, तो a minus B का होल क्यूब होता है, माइनस में होता है थ्री ए बी, सुनोगे ये क्या होता है प्लस में three a b minus a minus b, यही होता है ना जी, देख लीजिए एक बार।
एक बात बताओगे तो P minus Q कितना है, तो तीन। तो अगर इसकी क्यूब करोगे, ये चीजें करोगे तो कितना हो जाएगा, तो तीन का क्यूब माइनस में थ्री, देखिए थ्री ए ये है और बी ये है, बी के जगह पे दो है, तो यहाँ पे तीन और दो गुना होगा तो तीन दूनी छह हो जाएगा। क्या होगा, तो सर जी ये हो जाएगा तीन दूनी छह, ए बी और ए बी की मान मतलब पी क्यू की मान पांच पांच है। A minus B, A minus B बताओ कितना है, तो तीन। तो एक बात बताओगे ये तीन का क्यूब कितना हो जाएगा, तो सत्ताईस, छह पंचे तीस, छह पंचे तीस और तीन नब्बे, प्लस ना होगा जी, सात नौ दो ग्यारह, एक सौ सत्रह प्लस होगा सत्रह, सॉरी प्लस हो जाएगा। आंसर क्या हो गया, एक सौ सत्रह। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिंपल सी बात, एक बात ध्यान रखना है, यहाँ पे ये थ्री ए की मान तो P है, लेकिन क्यू बी के जगह पे टू क्यू है, जो कि ये दोनों गुना होने पे तब ये छह हुआ, और पी क्यू की मान दिया गया था पांच। ये बात थोड़ा सा ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको गड़बड़ी हो सकता है। ये बताओगे, ये भी अच्छा प्रश्न है। बोला गया त्रिभुज ए बी सी में भुजा ए सी का मध्य बिंदु डी है। एक त्रिभुज ले लीजिए, गौर से समझोगे। बोला गया ये त्रिभुज है A B C, A B C त्रिभुज है। अब बोला गया ए सी का मध्य बिंदु, मानिए ए सी का ये मध्य बिंदु है, ए सी का ये मध्य बिंदु है, क्या है, डी है, ये दोनों बराबर है, ये याद रखना है। आगे बोला गया है कि ए बी, ए से बी पर बिंदु ई है, इस प्रकार है बिंदु, मानिए यहाँ पे कोई बिंदु होगा ई है। बोला गया इस प्रकार है कि ई से सी और बी से डी जो मिलता है वो एफ पे काटता है। कहाँ पे काटता है, एफ पे। ई से सी जो पॉइंट मिलता है, ठीक है, और ये जो जहां पे मिलता है किस बिंदु पे काटता है, तो सर जी किस बिंदु पे काटता है, तो ये जो कट कर रहा है ये एफ बिंदु पे करता है। एफ बिंदु पे समद्विभाजित करता है। समद्विभाजित मतलब दो बराबर भागों में ये इसको बांटता है। ये जितना होगा वो उतना होगा, ये जितना होगा उतना ये होगा। ये बात ध्यान रखना है। आगे क्या बोला गया है, तो सर जी आगे जो बोला गया है कि ए ई की लंबाई, ए से ई की लंबाई तीस है, ए ई की लंबाई तीस है, तो ई बी की लंबाई, ई से बी की लंबाई, ये तो बहुत खतरनाक क्वेश्चन हो गया। ई से बी का लंबाई बताना है। ये मिड पॉइंट है और ये ई सी का, सुनोगे यहां से एक बात समझोगे, यहां से हम अपने मन से ई सी जैसे है वैसे एक समांतर लाइन खींच लेते हैं, जी जी डी जी डी अपने मन से ये दोनों की समांतर लाइन खींचे। तो एक बात बताओ, ये समांतर लाइन एक त्रिभुज हो गया, एक त्रिभुज हो गया, और इस त्रिभुज में सेम समांतर लाइन यहां पे खींचे, ये अगर मिड पॉइंट ये दोनों हुआ, मिड पॉइंट मतलब A one is to one हुआ, तो ये भी मिड पॉइंट ही होगा, वन is to one होगा, मतलब यहां से यहां तक तीस है तो ये पंद्रह, ये भी पंद्रह, थेल्स थ्योरम से या मिड पॉइंट थ्योरम से ये भी पंद्रह, ये भी पंद्रह होगा। ये बात गौर करना है। आगे बच्चे समझोगे, ये पंद्रह पंद्रह हो गया। एक बात बताओगे, ये वाला लाइन इसकी पैरेलल है, तो यहां पे भी तो कट हुआ था। एक त्रिभुज लाल वाला त्रिभुज में देखोगे, लाल वाला त्रिभुज में एक बात बताओ, ये वाला पैरेलल है इसकी, तो इसकी भी होगा, और ये समद्विभाजित करता है, मतलब मिड पॉइंट है। ये मिड पॉइंट अगर समांतर तो ये भी मिड पॉइंट होगा, तो ये भी मिड पॉइंट होगा, तो ये जितना होगा उतना ही ये होगा, ये जितना होगा उतना ही ये होगा। ये अगर पंद्रह है तो ये भी पंद्रह ही होगा। ये केवल लॉजिक पे बैठा हुआ था, तो जिसकी मान पूछा वो कितना होगा, पंद्रह होगा। जिसकी मान पूछा वो कितना होगा, पंद्रह होगा। चलिए चतुर्थ समानुपात देखोगे, ए बी दो लाइन रहे, अगर मीन प्रोपोर्शन पूछे तो रूट अंडर ए बी, दो संख्या रहे ए और बी रहे, पहला समानुपात पूछे तो ए स्क्वायर बी, पहला ये मध्य हुआ, ठीक है। दो नंबर रहे ए और बी, तृतीय पूछे तो बी स्क्वायर बटा ए, ये तृतीय हुआ। और चौथा पूछे ए बी सी, तीन नंबर रहे तो बी सी बटा ए, ये चौथा हुआ, चौथा प्रोपोर्शन। आपसे क्या पूछा है, चौथा प्रोपोर्शन मतलब बी सी, मतलब छह गुना अठारह बटा में ए तीन, तीन दूना छह, अठारह दूनी छत्तीस, आंसर क्या होगा, छत्तीस। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये बताओगे, सिंपल सी बात बताना है इसकी मान, तो इसकी मान बताने के लिए क्या करोगे, टू एक्स प्लस में थ्री वाई बटा में टू एक्स माइनस में थ्री वाई बराबर में तीन बटा दो, इसको गुना करोगे तो दो दूनी चार एक्स प्लस में तीन दूना छह वाई, इधर गुना करोगे तीन दूनी छह एक्स माइनस में तीन तिया नौ वाई। बच्चे ये इधर जाएगा ये इधर आएगा, तो छह में से चार जाएगा तो दो एक्स होगा, और ये नौ छह पंद्रह वाई, एक्स बटा वाई की मान हो जाएगा पंद्रह बटा दो, पंद्रह अनुपात दो। आंसर क्या होगा, सी। बावन का बच्चे आंसर क्या हो जाएगा, सी।
बावन का आंसर क्या हो जाएगा? सी। चलिए आगे बढ़ोगे, देखोगे बोला गया एक कमरा के घन के आकार का, घन का आकार का है, क्यूब के आकार का है। कैसा है बच्चे? तो क्यूब का आकार का है बोला गया। और इसे इसे रखी सबसे लंबी घड़ी की लंबाई, लंबी छड़ी की लंबाई इतना है, तो फर्श का क्षेत्रफल ज्ञात करें। घनाभ की सबसे लंबी अगर छड़ी रखा जाए इसमें तो विकर्ण के अनुसार रखा जाता है घनाभ में या घन में। तो घन है तो घन के विकर्ण होता है, क्या होता है? तो रूट थ्री गुना भुजा होता है। क्या होता है? रूट थ्री गुना भुजा होता है। और ये विकर्ण है कितना? तो बारह रूट थ्री है, क्योंकि सबसे लंबी छड़ी जो रखा गया है वो विकर्ण के अनुसार ही रखा जाता है, और विकर्ण की लंबाई होता है रूट थ्री गुना भुजा, और ये विकर्ण की लंबाई दिया गया बारह रूट थ्री, तो इससे ये कट गया, तो भुजा की मान आ गया कितना? तो सर जी बारह आ गया। बोला फर्श की क्षेत्रफल, तो फर्श की क्षेत्रफल घन है, फर्श की क्षेत्रफल तो घन है, और घन में लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब बराबर होता है, मतलब प्रत्येक भुजा जो है ये प्रत्येक सतह वर्गाकार होता है, प्रत्येक पृष्ठ कैसा होता है? तो वर्गाकार होता है, और वर्ग की क्षेत्रफल होता है भुजा स्क्वायर, और भुजा इसका बारह आ गया, बारह के स्क्वायर करोगे तो एक सौ चौवालीस होगा। क्या होगा बच्चे? एक सौ चौवालीस होगा। आगे बढ़ते हैं। अब ये बताओगे इसकी मान अगर पूछा गया है तो आप बताओगे पंद्रह गुना पंद्रह कितना होता है? दो सौ पच्चीस। दो अंक के बाद दशमलव, यहां दशमलव हो जाएगा प्लस पचहत्तर गुना पचहत्तर, पच्चीस पच्चीस सात है तो आठ से गुना आठ सत्ती छप्पन, दो अंक के बाद दशमलव, ये जोड़ोगे तो ये कितना हो जाएगा? छह दो आठ सात, अठहत्तर पॉइंट सेवन फाइव। आंसर क्या हो जाएगा? डी। सारा बेहतरीन प्रश्न है। चलिए मिलते हैं आगे। अब एक बात बताओगे, बोला गया है क्या बैंक ए में उत्तीर्ण प्रत्याशियों की संख्या और बैंक ई में उत्तीर्ण प्रत्याशियों की संख्या का संबंधित अनुपात ज्ञात करें। तो बैंक ए में बैंक ए में पंद्रह सौ टोटल उपस्थित है अधिकारी, और उसमें चौदह परसेंट काटेंगे तो ये हो गया। और आगे बोला जाता है, इसको रहने दीजिए, अनुपात पूछा है ना, अनुपात बाद में निकालेंगे। और ई में ई में कितना है? तो ई में सर बारह सौ है, बारह सौ है, परसेंटेज कितना है? अट्ठाईस परसेंट है। परसेंट से परसेंट कट जाएगा, चौदह दूनी अट्ठाईस, जीरो से जीरो कट गया। आप बताओगे तीन से काटोगे ये पांच होगा, तीन से काटोगे चार, चार दूनी आठ, तो पांच अनुपात आठ। आंसर क्या हो जाएगा बच्चे? बी। आंसर क्या हो जाएगा? बी। कुछ बच्चे बोल रहे हैं sir test paper seven, sir test paper चाहिए। अच्छा टेस्ट पेपर चाहिए तो आप देखोगे एक टेलीग्राम चैनल है platform by Navin Kumar Singh, वहां पे अवेलेबल हो जाएगा। या फिर आपको प्लेटफॉर्म ऑनलाइन टेस्ट जो है आपको ज्वाइन करना पड़ेगा। एप्लीकेशन एक है प्लेटफॉर्म ऑनलाइन टेस्ट, वहां पे ये पेपर टेस्ट अवेलेबल है। Railway N T P C C B T one group D का एक बैच आ रहा है जो कि तेईस सितंबर से स्टार्ट होने जा रहा है, मात्र चार सौ निन्यानवे कंप्लीट टारगेट बैच होगा। देखोगे बोला गया ऐसे प्रत्याशियों की औसत क्या थी जो कि ए सी ई में साक्षात्कार मतलब इंटरव्यू के लिए शामिल हुए। तो देखोगे यही है, यही है साक्षात्कार। तो बताओगे ए में ए में पंद्रह सौ है और सी में सी में कितना है तो तीन हजार है, ठीक है। और ई में ई में कितना है बारह सौ। सबको जोड़ोगे तो डबल जीरो तो होगा, तो सर दो दो पाँच दो सात, ठीक है, चार और एक पाँच, कितना हो गया। बोला गया है औसत निकालना है, तो एक दो तीन का पूछा है ए सी ई का, तीन का पूछा है उन्नीस तीन संतावन, उन्नीस सौ। आंसर क्या हो जाएगा सी। तो औसत होता है, औसत क्या होता है योगफल बटा संख्या, औसत होता है योगफल बटा संख्या। तो टोटल योगफल पंद्रह सौ, तीन हजार, बारह सौ जोड़ लिए और कितने संख्या तो एक दो तीन, औसत ही पूछा है ए सी ई में। आगे बढ़ते हैं बच्चे, बोला गया है एक आदमी पचास किलोमीटर पर घंटा की चाल से ए और ए से बी की यात्रा करता है और अपनी चाल को तीस परसेंट बढ़ाकर वापस ए पर लौटता है। पूरी यात्रा के दौरान औसत औसत चाल क्या है? तो औसत चाल का फॉर्मूला होता है बच्चे सुनोगे, औसत चाल का फॉर्मूला होता है टू गुना दो गो चाल रहे तो दो गुना दोनों चाल के गुणनफल और दोनों चाल के योगफल। एक चाल तो पचास है, दूसरी चाल तीस परसेंट बढ़ जाएगा तो एक सौ तीस परसेंट, तेरह पचे पैंसठ, तो दूसरी चाल तीस परसेंट बढ़ाओगे तो एक सौ मतलब पैंसठ हो जाएगा, क्योंकि आप देख रहे हैं पचास का तीस परसेंट कितना होता है पंद्रह, तो पचास में पंद्रह बढ़ाओगे पैंसठ हो जाएगा। तो औसत चाल निकालोगे दो गुना दोनों चाल के गुणनफल और दोनों चाल के योगफल, पांच छह पांच ग्यारह, पांच से काटोगे ये तेरह हो जाएगा, तेरह पचे पैंसठ, तेईस पचे ये। तो एक बात बताओगे अगर इतना बटा तेईस है तो एक ही को ऑप्शन में नीचे में तेईस है, आंसर ए। आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। कौन सा पेपर का डिस्कशन करा रहे पहले वो तो बता दीजिए सर। यहाँ पे स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है बुआ, अगर आप गौर से पढ़ेंगे तो एनटीपीसी सीबीटी वन का चल रहा है आपका, ठीक है। बड़े बड़े लेटर में इसीलिए लिख लिया दिया गया है कि क्या चीज का डिस्कशन चल रहा है।
एक बात बताओगे, बोला गया निम्न आंकड़ों का बहुलक ज्ञात करें। आप जानते हैं ये फ्रीक्वेंसी होता, आवृत्ति होता है, ये कौन संख्या कितने बार आए हैं, तो बहुलक होता जो सर्वश्रेष्ठ मतलब बहुत ज्यादा बार आया हो, सबसे ज्यादा बार आने वाला डाटा। तो एक बात बताओगे, सबसे आने वाला रिपीट डाटा सबसे ज्यादा कौन कर रहा है, तो बत्तीस आठ बार आया, चौदह चार बार आया, उनसठ दो बार आया है। ये आवृत्ति होता है, मतलब आने वाला संख्या को एफ कहते हैं। उनसठ दो बार, इकतालीस आठ बार, अट्ठाईस दस बार, सात सोलह बार, चौतीस पंद्रह बार, बीस नौ बार। तो सबसे ज्यादा बार सोलह बार कौन आया, सात। तो हमारा बहुलक क्या हो जाएगा, सात ही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोला गया है प्रत्येक छात्र को मिलने वाले पेन और कॉपियों के अधिकतम संख्या ज्ञात कीजिए, जिसके बीच बोला गया तिरसठ पेन और एक सौ चालीस कॉपियों के इस तरह वितरित कर सके ताकि प्रत्येक छात्र को समान संख्या में पेन और कॉपी मिले। बोला गया अधिक से अधिक, जब बोलेगा प्रत्येक छात्र को समान संख्या में पेन और कॉपी मिलना है, अधिक से अधिक बांटना है, तो तिरसठ और एक सौ चालीस में अधिक से अधिक क्या कॉमन है, मतलब आप एच सी एफ निकाल लो। तो तिरसठ और एक सौ चालीस में एच सी एफ कितना है, साथ ही एक ऐसी संख्या जो कि यहां भी बराबर करेगा और यहां भी बराबर करेगा, एच सी एफ हो जाएगा आपका सात। एच सी एफ पूछा है बच्चे। आगे बढ़ते हैं, इस प्रश्न को देखेंगे। बोला गया जब किसी वस्तु के विक्रय मूल्य में एक सौ चौसठ की वृद्धि हो जाती है तो माइनस बारह मतलब बारह परसेंट की हानि से प्लस में साढ़े आठ परसेंट की लाभ में बदल जाता है। तो जब ऐसा क्वेश्चन रहे तो हानि और लाभ को जोड़ दो, कितना आगे हो गया, मतलब माइनस बारह फीट नीचे और प्लस साढ़े आठ फीट ऊपर। तो माइनस और प्लस के बीच में कितना का गैपिंग हुआ, देखो अंतर कितने का आया, तो जोड़ दो बीस पॉइंट बीस पॉइंट पांच परसेंट का बढ़ोतरी हुआ, तब साढ़े आठ, माइनस बारह से साढ़े आठ हुआ, और क्वेश्चन में बोला गया एक सौ चौसठ, तो बीस पॉइंट फाइव का मतलब एक सौ चौसठ हो गया। इसको उड़ा दोगे नीचे में दस, पांच से काटोगे दो बार में, पांच से काटोगे चार और एक, इसको काटोगे चार बार में, एक की मान हो जाएगा दो, उधर गुना हो जाएगा चार दूनी आठ। आप जानते हैं दुनिया में कोई भी चीज हंड्रेड परसेंट होता है तो हंड्रेड परसेंट की मान हो जाएगा, डबल जीरो लगेगा आठ पर, तो क्या हो जाएगा आठ सौ हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चे, आठ सौ हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोला गया एक नाव बावन मिनट में कुल समय में धारा के विपरीत दिशा में दस किलोमीटर और धारा के दिशा में ग्यारह किलोमीटर की दूरी तय कर सकती है। मतलब बावन मिनट में दस किलोमीटर की दूरी। एक बात बताओगे, बावन मिनट में दस किलोमीटर धारा के विपरीत दिशा में x minus Y, ठीक है, और बोला गया है धारा के दिशा में ग्यारह किलोमीटर x plus Y, धारा के दिशा में चाल घट जाता है, सॉरी धारा के विपरीत दिशा में चाल घट जाता है, धारा के दिशा में चाल जुड़ जाता है, विपरीत दिशा में घटेगा और सेम डायरेक्शन में जुड़ेगा। ये हो गया समय बराबर में दूरी बटा चाल, दूरी बटा चाल, और इसका समय बावन बटा साठ, इसको मिनट है घंटा में बना दीजिए। आप चार से काटोगे तेरह चौका बावन, पंद्रह चौका साठ, तेरह बटा पंद्रह। अब बोला गया है कि नाव की चाल पांच किलोमीटर है, तो अगर नाव की सॉरी धारा की चाल दिया गया पांच किलोमीटर, मतलब y की मान पांच दिया गया, आप पांच का प्रयोग कर सकते हैं। तो बोला जाता है तो धारा की दिशा में नाव की चाल ज्ञात करें। एक बात बताओगे, ये इक्वेशन बन गया दस बटा एक्स माइनस पांच और ये ग्यारह बटा एक्स प्लस फाइव और बराबर में तेरह बटा पंद्रह। बहुत खतरनाक है, आगे सॉल्व करोगे क्वाड्रिक इक्वेशन बनेगा। हम कहना चाहते कि अनुमान से बना लो, x की मान अपने मन से बताना, लेकिन धारा के दिशा में नाव की चाल वहां बताना है। हम कहते कि अगर x की मान पच्चीस रखोगे तो काम बन जाएगा। पच्चीस में से बीस घटा पांच घटेगा बीस होगा, तो दस बटा बीस का मतलब एक बटा दो, यहां रखोगे तीस तो ग्यारह बटा तीस हो जाएगा। एल सी एम लोगे तो तीस होगा, ये पंद्रह होगा प्लस में ग्यारह, देखो तो, तो सर जी छियालीस बटा तीस काटोगे तो कितना हो जाएगा, सॉरी सॉरी छब्बीस बटा छब्बीस बटा तीस, तेरह बटा पंद्रह। ये सेटिस्फाई कर गया, मतलब नाव की चाल मुझे x मानना, x मतलब पच्चीस मानना पड़ेगा। बोला गया धारा के दिशा में नाव की चाल, तो x plus Y, x की मान पच्चीस और y की मान पांच है, तो तीस किलोमीटर पर घंटा हो जाएगा। ये अनुमानित विधि द्वारा बना है, नहीं तो क्वाड्रिक इक्वेशन बनेगा, लंबा समय लगेगा। बोला गया एक समकोण त्रिभुज की भुजा की लंबाई दिया गया पांच बारह तेरह और इसकी परिमाप है, तो एक बात बताओगे, परिमाप होता है त्रिभुज की तीनों भुजाओं का योग, तो वहां से जोड़ोगे तो पांच और बारह सत्रह, सत्रह और तीन बीस, तीन तीस, तो परिमाप आ गया। वहां से सभी भुजाओं को जोड़े तो तीस यूनिट, लेकिन क्वेश्चन के अनुसार नब्बे है, तो तीस बराबर नब्बे, तो एक बराबर में हो जाएगा तीन। तो बोला त्रिभुज की क्षेत्रफल बताए, तो ये हो जाएगा पांच तिया पंद्रह और ये बारह तिया छत्तीस और तेरह तिया उनचालीस, पंद्रह छत्तीस बारह। ये ट्रिपलेट है, समकोण त्रिभुज है। समकोण त्रिभुज में क्षेत्रफल होता है एक बटा दो, आधार ये होता है, आधार गुना ऊंचाई, ऊंचाई ये होता है। सबसे बड़ी भुजा को नहीं लेना है क्योंकि ये कर्ण होता है, इसको काटोगे तो अठारह हो जाएगा, अठारह पचे नब्बे, अठारह और नौ सत्ताईस, दो सौ सत्तर। आंसर क्या हो जाएगा, दो सौ सत्तर सेंटीमीटर स्क्वायर क्षेत्रफल। बच्चे आगे आ जाओगे, एक बात बताओगे, बोला गया है ए ए जो है ए की आय बी की आय का सत्तर परसेंट अधिक है, ए की आय बी की आय से सत्तर परसेंट अधिक है, ये सौ होगा तो ये एक सौ सत्तर होगा। सी के बारे में बोला गया है सी की आय ए प्लस बी की संयुक्त आय, संयुक्त मतलब जोड़ कर देखो दोनों के साथ में आय एक सौ सत्तर और एक सौ, दो सौ सत्तर के अस्सी अस्सी परसेंट, तो अस्सी परसेंट से परसेंट कटेगा, अस्सी परसेंट के बराबर है। तो ये सत्ताईस अठी कितना होता है, आठ सत्ती छप्पन, आठ दूनी सोलह, सोलह पांच इक्कीस, दो सौ सोलह। सी की आय हो गया दो सौ सोलह। बोला गया ए की आय सी की आय से कितना परसेंट कम है, देखो कितना कम है सर जी, जहां से देखते हैं तो सर छियालीस कम है, किससे, तो दो सौ सोलह से, और प्रतिशत लगाने के लिए सौ से गुना करेंगे।
बच्चे एक बात बताओगे, अगर इसको काटना चाहो तो दो से काटोगे ये तेईस हो जाएगा, दो से काटोगे तो ये एक जीरो आठ, एक सौ आठ होगा। आप मुझे बताओगे दो से काटोगे तो ये पांच होगा और ये चार होगा। आप चार से काट दो, चार दूनी आठ, सात चौके अट्ठाईस, ठीक है। ये चार से काटोगे पच्चीस, गुना करोगे तो पच्चीस दिया पचहत्तर और पच्चीस दूनी पचास, ये होगा सत्ताईस, तो सत्ताईस दूनी चौवन, तो चौवन बचा, तो सत्ताईस दूनी चौवन, पैंतीस, सत्ताईस इकाई एक, लगभग में आंसर आपका क्या आने वाला है सी, इक्कीस पॉइंट थ्री परसेंट। पचहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा बच्चे सी, सेवेंटी फाइव का आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये बात बताओगे, बोला पांच संख्याएं हैं, पहली चार संख्या का औसत पांचवी संख्या के पांच बटा छह के बराबर है। यदि सभी पांच संख्या का औसत छब्बीस है तो पांचवी संख्या ज्ञात कीजिए। एक बात बताओ, पांच संख्या है, पहली चार संख्या का औसत दिया गया है, तो पहली चार संख्या मानिए A plus B plus C और प्लस में डी, औसत होता है योगफल बटा संख्या, तो चार संख्या था और ये बोला गया पांचवी संख्या मानिए ई है, उसका पांच बटा छह के बराबर है, ई के पांच बटा छह के बराबर, और सभी पांच संख्या का औसत भी दिया गया है, कितना है तो छब्बीस है। एक बात बताओगे, सबसे पहले बताओगे अगर ये दो से काटोगे दो हो जाएगा, ये तीन हो जाएगा, ये इधर जाएगा, तो A plus B plus C plus D बराबर में क्या हो जाएगा, तो सर पांच दूनी दस ई बटा में तीन, तो चार संख्या का योगफल ये हुआ, तो चार संख्याओं का योगफल अगर ये हुआ और एक पांचवी संख्या ई है, इसकी औसत इतना बटा पांच और बराबर में औसत है कितना छब्बीस, ये इधर चला जाएगा, छब्बीस पंचे एक सौ तीस होता है, ये कितना होगा तीन, एक सौ तेरह ई, सॉरी तीन और दस तेरह ई बटा तीन बराबर छब्बीस पंचे होता है एक सौ तीस, ये कटेगा तो दस होगा, तो ई की मान हो जाएगा दस या तीस। बोला गया पांचवी संख्या, पांचवी संख्या को हमने ई माना, ई की मान आ गया तीस, ई की मान आ गया तीस। चलिए बच्चे आगे बढ़ते हैं। अभी कोई भी आपके कमेंट के जवाब नहीं दे पाएंगे क्योंकि एकदम बिल्कुल साइड में जो है आपका बोर्ड स्क्रीन जो है कमेंट वाला एकदम साइड में है, दूसरा लैब से क्लास चल रहा है। सुनिएगा, ध्यान दीजिएगा। जब एक तार को मोड़कर वृत्त बनाया जाता है तो क्षेत्रफल ये रहता है। एक बात बताओगे, वृत्त बनाया गया तो वृत्त के क्षेत्रफल सबसे पहले बताओ पाई आर स्क्वायर होता है, तो क्षेत्रफल चेंज हो सकता है लेकिन परिमाप कभी भी चेंज नहीं होगा। उसी को फिर मोड़ का आयत बना दोगे तो आयत का कभी भी परिमाप और वर्ग का जो परिमाप होता है पेरीमीटर, वो दोनों बराबर होगा। तो सबसे पहले क्षेत्रफल दिया गया है तो क्षेत्रफल से चर्चा करें, बाईस बटा सात पाई आर स्क्वायर, are तो मुझे मालूम नहीं है लेकिन अठारह छह सौ चौंतीस है।
दो से काटोगे, ये ग्यारह से काटोगे दो, ये ग्यारह इकाई ग्यारह, ठीक है, कितना बचा सात, तो ग्यारह छक्के छियासठ, तीन हो गया ग्यारह नौ निन्यानवे, ग्यारह चौके चौवालीस। ये दो से काटोगे तो दो से काटोगे तो ये कितना हो जाएगा सर जी, आठ दूनी सोलह, चार दूनी आठ, सात दूनी चौदह, ठीक है, आठ सौ सैतालीस। आर स्क्वायर की मान हो जाएगा, ध्यान से सुनोगे, ये हो जाएगा एक सौ इक्कीस, आठ दूनी सोलह। तो एक बात बताओगे, अगर सात से इसको देख रहे हैं, ये हो गया और ये इधर जाएगा, इसको लिख सकते हैं एक सौ इक्कीस गुना सात, ये चीजें आ गया और ये वाला सात इधर गया, तो आर की मान क्या हो जाएगा सर, एक और सात और गुना एक सौ इक्कीस का वर्गमूल ग्यारह, तो आर की मान हो जाएगा सतहत्तर। यहां से देख लोगे बउआ, हम जोगाड़ पे इसको टिका दिए हैं। ये आर हो गया। बोला गया है इसी तार को एक आयत बनाया जाता है मोड़कर जिसकी भुजाएं ये है, तो आयत की छोटी भुजा की लंबाई क्या होगा। तो आप वर्ग रहे या आप कुछ भी चेंज करो, लेकिन उसकी परिमाप जो उसकी तार की लंबाई होगा वो कभी चेंज नहीं होगा, और तार की लंबाई को परिमाप बोला जाता है, ध्यान से रखना है। तो बताओगे आप, सबसे पहले वृत्त जो है, वृत्त का परिमाप होता है two pi r, two pi की मान बाईस बटा सात और आर की मान निकल कर आया है सतहत्तर, टू पाई are ये बराबर होगा आयत का परिमाप, आयत का परिमाप होता है two into L plus B, आप यहाँ पे एक्स लगा दो तो two into L plus B, ये दोनों जोड़ोगे छह पांच ग्यारह एक्स हो जाएगा, एक्स की मान यहां से निकल के आएगा। अब बताओगे सात से कटेगा ग्यारह बार में, ये कटेगा ये, ये कटेगा ये, तो एक्स की मान आ गया बाईस। तो बोला छोटी भुजा तो पांच है, पांच एक्स, तो पांच गुना बाईस करोगे तो पांच दूनी दस, पांच दूनी दस, एक ग्यारह, एक सौ दस। आंसर बच्चे क्या हो जाएगा सी, आंसर क्या हो जाएगा सी। सतहत्तर का आंसर क्या हो जाएगा सी। अठहत्तर का बताएंगे, ये क्वेश्चन तो खुद से करने लायक है, आप इसको कर लीजिएगा। सबसे पहले का का काम करेंगे छोटी ब्रैकेट में, आंसर हो जाएगा डी। भागा का काम करेंगे, आप कर लोगे, ये सिंपल क्वेश्चन है, बहुत बड़ा क्वेश्चन नहीं है, ये कर सकते हो आप। ये क्वेश्चन खुद का स्पीड के लिए होता है। ये क्वेश्चन देखोगे, बोला गया इतना रुपया की धनराशि है और इस प्रकार बांटा जाता है कि पहले का चार गुना फोर ए बराबर है दूसरे के पांच गुना के और बराबर है तीसरे के सात गुना के बराबर है, तो पहला और दूसरे के बीच का अंतर बताना। एक बात बताओगे, यहां से सबसे पहले रेशियो बताओ ए बी सी की, तो ये तब तक नहीं बनेगा जब तक कि ए बी सी की मान नहीं आ जाए। तो ए की मान निकालने का क्या तरीका है, ए को ढक लो, जो बचा गुना कर दो, सात पच्चे पैंतीस, ये ए का हो गया। अब बी की मान निकालना, बी का ढक लो, सात चौके अट्ठाईस, ये इसका हो गया। इसका निकाला तो इसको ढक लो, चार पंचे बीस, ये अनुपात हो गया। इसका निकालना है तो बासठ पच्चीस टोटल है रियल मान। निकालना क्या, पहला और दूसरे हिस्से के बीच का अंतर, पहला और दूसरे हिस्से के बीच का अंतर कितना, सात यूनिट है। कितना में से सर सबको जोड़ेंगे, आठ पांच तेरह, तीन बाकी हाथ में एक, तीन दो पांच दो सात और एक आठ हो जाएगा, तिरासी में से। तो एक बात बताओगे आप मुझे, इसको काटने की प्रयास करोगे तिरासी से ये कटेगा कितने बार में जाएगा, जल्दी से बताओगे। अगर तिरासी से अगर काटते हो तो आप देख रहे हो तिरासी से है तो ये कितने बार में जाएगा, आठ सत्ती छप्पन, पचहत्तर बार में। बोलोगे सात पचे पैंतीस, सात सत्ती उनचास, उनचास और तीन, सॉरी सात पचे पैंतीस, उनचास और तीन आपका कितना हो जाएगा बावन, बावन सौ पच्चीस। आंसर क्या हो जाएगा बच्चे, ए, बावन सौ पच्चीस। आंसर क्या हो जाएगा, ए। चलिए एक बार उतार लीजिए, आगे बढ़ते हैं। अस्सी का देखेंगे अब। बोला एक एक किसी कार्य का पांच बटा सात भाग पूरा करने में पांच दिन का पंद्रह दिन का समय लेता है। एक बात बताओ, पांच बटा सात भाग पूरा करने में पंद्रह दिन लेता है, तो पूरा काम करने में कितना, तो ऊपर ऊपर कटता है, पांच तिया पंद्रह, सात तिया इक्कीस, मतलब पूरा काम करने में ए जो है किसी काम को पूरा काम करने में ए जो है इक्कीस दिन लेता है। कितना दिन लेता है बच्चे, तो ए जो है इक्कीस दिन लेता है, ध्यान रखोगे ए इक्कीस दिन लेता है। आगे दे, आगे बोला गया बी की मदद से उसे समूचे काम को बारह दिन में किया, मतलब ए प्लस बी दोनों मिलकर करता है तो बारह दिन में करता है। तो अब बताओगे इसकी एल सी एम ले लोगे लोगे कितना हो जाएगा, तो सर जी चौरासी, बारह दिन में इक्कीस दिन में चौरासी काम, तो एक दिनों में चार काम, ये बरसती चौरासी, एक दिनों में सात काम, तो दोनों मिलके अगर सात काम कर रहा है एक दिनों में, ए अगर चार काम कर रहा है तो बी जरूर तीन काम करता होगा। बोला इस पूरे काम को किससे करवाओ, तो बी अकेला करवाओ। चौरासी काम है, अगर तीन के हिसाब से काम करता है तो तीन दूनी छह, आठ दूनी अट्ठाईस, तीन चौरासी, अट्ठाईस दिन का समय लगेगा बी को। चलिए आगे बढ़े। एनटीपीसी में मैथ्स को कैसे ठीक कर पाएंगे बच्चे, सबसे बेहतरीन तरीका है प्रीवियस ईयर को पूरा बनाओ। और एक आपका सिलेक्शन बैच भी आया है मेरे द्वारा, आप चाहो तो उसको ज्वाइन कर सकते हो, पूरा का पूरा वहां पे प्रैक्टिस करवा रहे हैं। सुनो, पचहत्तर लीटर के एक मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात थ्री is to to है। यदि यह अनुपात वन is to to करना हो तो कितना पानी मिलाना होगा? एक बात मुझे बताने की प्रयास करोगे, एलिगेशन से भी बना सकते हो, या तो टोटल मिश्रण थ्री is to to है, ये मिल्क है और ये वाटर है, मिल्क और वाटर अगर थ्री is to to है और टोटल मिश्रण यहाँ से पांच लीटर और क्वेश्चन के अनुसार पचहत्तर लीटर है, पांच बराबर पचहत्तर तो एक बराबर हो जाएगा पंद्रह, तो तीन बराबर पैंतालीस, दो बराबर में तीस, ये दूध और पानी का हो गया। तो दूध अगर पैंतालीस है लीटर है और पानी तीस है, मान लीजिए कि बोला गया यह इसमें क्या करना होगा, कितना पानी मिलाना होगा, पानी तो नीचे है तो पानी मानो एक्स लीटर मिलाए ताकि ये अनुपात वन is to to हो जाए। इधर गुना करोगे पैंतालीस दूनी नब्बे, ये तीस प्लस एक्स, ये घटा दोगे तो एक्स की मान आ जाएगा साठ, तो साठ लीटर पानी मिलाओ काम बन जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा साठ। चलिए आगे बढ़ते हैं। बोला गया एक निश्चित वार्षिक साधारण ब्याज की दर पे कोई धनराशि सात वर्ष में स्वयं से सत्तर परसेंट अधिक हो जाता है, साधारण ब्याज में स्वयं से सत्तर परसेंट अधिक हो जाता है, सत्तर परसेंट का फ्रैक्शन मान होता है सात बटा दस। अगर मूलधन अगर हमारा दस है तो अधिक हो जाता है, सात परसेंट अधिक होगा, सात अधिक होगा तो सत्रह बटा दस हो जाता है। ये अमाउंट हो गया, ये प्रिंसिपल हो गया, लेकिन हमको तो चाहिए ऐसा ही, मतलब सात परसेंट ब्याज बना होगा तब तो सत्तर सत्रह परसेंट अधिक हो गया, मतलब दस से सत्तर हो गया, सत्रह हो गया, एक सौ सत्रह हो गया, ठीक है, ये हो गया। तो एक बात बताओ, रेट ऑफ इंटरेस्ट यहां से निकाल सकते हो, रेट ऑफ इंटरेस्ट तो दिया गया है, समय भी दिया गया है। एक बात फिर से सुनो कि सर जी सत्तर परसेंट अधिक हुआ है तो सत्तर परसेंट अधिक का मतलब होता है सात बटा दस। अगर मूलधन दस रुपया हो तो एस आई सात रुपया बनेगा, मतलब सत्रह रुपये अमाउंट हो जाएगा। तो सर जी यहां से अगर दर निकालना चाहे तो दर होता है ब्याज गुना एक सौ, ब्याज गुना एक सौ, मूलधन गुना में समय होता है, मूलधन गुना में समय। ब्याज सात रुपया बना गुना में सौ, मूलधन आपका दस रुपया है और समय लगा कितना, तो सात वर्ष लगा। ये कट गया, जीरो से जीरो कटा, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट बना। बोला आठ हजार की धनराशि समान ब्याज की दर से तीन वर्षों में कितना चक्रवृद्धि ब्याज बनेगा। तो याद रखना मेरे प्यारे मित्र कि तीन वर्ष का अगर समय रहे, सबसे पहले देखो दो वर्ष का समय रहे और रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट रहे, सी आई पूछ दे तो ये इक्कीस परसेंट होता है। तीन वर्ष का समय रहे और दस परसेंट रहे, सी आई पूछ दे तो तैंतीस पॉइंट वन परसेंट होता है। चार वर्ष का समय रहे और रेट ऑफ इंटरेस्ट दस परसेंट रहे तो याद रखोगे सी आई पूछ दे तो छियालीस पॉइंट फोर वन परसेंट होता है। ये सब याद रखोगे तो क्वेश्चन बहुत जल्दी बनेगा। सी आई निकालना है किसका, तो आठ हजार का, रेट ऑफ इंटरेस्ट यही यूज करना है और समय लेना तीन वर्ष, तो इसका बनेगा तैंतीस पॉइंट वन परसेंट। परसेंट से डबल जीरो कट जाएगा, ये उड़ेगा, एक जीरो कट जाएगा। आठ से गुना करोगे आठ, आठ तिया चौबीस, आठ तिया चौबीस और दो छब्बीस, छब्बीस सौ अड़तालीस। आंसर क्या हो जाएगा सी। आंसर बच्चे क्या हो जाएगा सी। चलिए आज मैथ्स की क्लास यहीं पे समाप्त होता है। किन किन बच्चों को डाउट है वो पूछ सकते हो, बताओगे। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you.